नमस्कार प्यारे कृषि योद्धाओं, मैं सीताराम बाकर, स्वागत है आपका राजस्थान के सबसे बड़े संस्थान agri selection point के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। और जैसा कि प्यारे साथियों, शाम के आठ बज चुके हैं और आज हमारा जो लाइव सेशन था उसका जो टाइटल था वो था Agriculture Supervisor का जो रिजल्ट जारी हुआ दो हज़ार इक्कीस वाला जो भर्ती थी उसका रिजल्ट जो जारी हुआ उस रिजल्ट को डिस्प्ले करना था। और दूसरी बात, बहुत से कृषि विद्यार्थी जो बेरोजगार जिस इस भर्ती में जिनका चयन नहीं हो पाया वो विद्यार्थी भी काफी परेशान थे कि आगामी दो हज़ार बाईस में क्या भर्ती आएगी या नहीं आएगी। इन तमाम बातों को लेकर आज हमारा लाइव सेशन स्टार्ट किया जा रहा है। तो जितने भी साथी जुड़े हुए, लाइव जुड़े हुए आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहे होंगे। आज आप सभी को पता है अपना राजस्थान के अंदर राजस्थान के वीर आप सभी नाम से भी परिचित है और उनके कार्यों से भी परिचित है। डिस्प्ले पे आप जिन शख्स की फोटो दिखाई दे रही है वो शख्स आज हमारे बीच में नहीं रहे। डॉक्टर कर्नल किरोड़ी सिंह जी बैंसला। सुबह जब सुबह इस बात का पता चला, जब सुबह उठे तो सुबह के समय था और ये जो खबर थी ये सभी को बहुत दुख दे रही होगी और आप सभी समझदार हैं। जब मैं सुबह उठा तो कर्नल किरोड़ी सिंह जी बैंसला की जो निधन की जो खबर थी उसे बहुत दुख हुआ मुझे और आज ये हमारे बीच में नहीं रहे। आप और सब, हम सभी को एक अपूर्वभूत क्षति हुई है। हम सब मिलकर भगवान से दुआ करते हैं इनकी दिग्वत आत्मा को शांति प्रदान करें और ये जो क्षति हुई है इनके घर परिवार समाज वालों को सभी को इसमें बल प्रदान करें। यही हम ईश्वर से मनोकामना करते हैं। अभी बेटा मैं शाम को छह बजे इनके निजी आवास पे गए थे तो वहां पर इतनी भीड़ थी, अपने माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी, अशोक चांदना जी, सचिन पायलट जी, तमाम जितने भी बीजेपी, कांग्रेस या किसी भी राजनीतिक दल के नेता है, सभी नेताओं का वहां जमावड़ा लगा हुआ था। और आप इनके कार्यों से जानते हुए इनके कार्यों की, जब दो हज़ार आठ की बात है तो इन्होंने गुर्जर समाज के लिए, अपने समाज के लिए पांच परसेंट आरक्षण का जो मुद्दा था उस मुहिम को छेड़ा था। और इन्हीं की आंखों के सामने आपने नाम सुना होगा पीलपुरा, दौसा, करौली, इन सभी जिलों में गुर्जर समाज के लोग इकट्ठा होकर इतना बड़ा महासंग्राम जिनका नेतृत्व डॉक्टर कर्नल किरोड़ी सिंह जी बैंसला ने किया। और इन्हीं के सामने आप सभी को पता दो हज़ार आठ के अंदर ही बेहतर गुर्जर जाति के जो लोग थे उन्होंने उनको उनका शहीद हुआ, वो सब शहीद हुए। इस आरक्षण की मुहिम का इन्होंने नेतृत्व किया और गुर्जर जाति के लोगों इनके सामने गोलियों से भून दिया गया। ये राजस्थान के इतिहास की सबसे दर्दनाक घटना थी।
लेकिन कर्नल किरोड़ी सिंह जी बैंसला मानते हैं इनको छप्पन इंच का सीना इन्हीं का, इनकी आंखों के सामने अपने शहादत जितने भी अपने भाई बंधु थे, लेकिन अपनी बात को, उनकी आत्मा को शांति प्रदान तब मिली जब इनको पांच परसेंट आरक्षण राजस्थान सरकार ने दिया और तब इनकी जाकर विजय हुई और इनका जो लक्ष्य था उस लक्ष्य को उन्होंने पूरा किया। तो आज पूरा गुर्जर समाज ही नहीं, पूरे राजस्थान के जितने भी मेरी बात को सुन पा रहे सभी को गर्व महसूस करना चाहिए कि आज एक ऐसे युग का समापन हुआ है। डॉक्टर कर्नल किरोड़ी सिंह जी बैंसला, इनकी जगह कोई भी नहीं भर सकता। चलिए दोस्तों, बात करते हैं अपन Agriculture Supervisor Result 2021 के बारे में और उसके बाद में मैं जस्ट बात करूंगा Agriculture Supervisor भर्ती और बिल्कुल आपको ऑथेंटिक प्रूफ के साथ मैं आपको अवगत कराऊंगा, आपको डिस्प्ले करूंगा कृषि विभाग के नोटिफिकेशन से, आरटीआई से मैंने दो तीन प्रूफ लिए आप सभी के बीच में, तो मैं उन सभी को तमाम बातें भी करेंगे, आप सभी के कमेंट्स भी पढ़ेंगे। तब तक आप कमेंट्स बॉक्स के माध्यम से कर्नल किरोड़ी सिंह जी बैंसला को आप श्रद्धांजलि अर्पित करें। और मैं आपको सबसे पहले दस पंद्रह मिनट के लिए मैं आपको कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2021 का रिजल्ट डिस्प्ले कर रहा हूं, जो asp संस्थान ने एक ऐसा कीर्तिमान स्थापित किया है जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती थी। और मुझे बताते हुए बड़े गर्व की बात है, मुझे बताते हुए बड़े गर्व की बात है, आप सभी के प्यार और स्नेह ने एक ऐसा रिजल्ट Agriculture Supervisor में जारी किया। asp संस्थान का जो परीक्षा परिणाम रहा वो पूरे राजस्थान में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा Agriculture Supervisor में चयन देकर एक ऐसा कीर्तिमान स्थापित किया जो आने वाली पीढ़ी और तमाम एग्रीकल्चर के स्टूडेंटों को बड़ी खुशी की बात है। चलिए दोस्तों, बात कर रहा हूं आपकी डिस्प्ले के सामने, स्क्रीन के सामने मैं आपसे बातें भी करता रहूंगा। और ये जो जितने भी सिलेक्शन हुए हैं उन सभी तमाम जितने भी स्टूडेंट Rajasthan Agriculture Supervisor भर्ती परीक्षा परिणाम 2021 में asp संस्थान ने तीन सौ उनतीस रिकॉर्ड तोड़ सिलेक्शन दिए। इन तमाम सिलेक्शनों के जितने भी विद्यार्थियों के सिलेक्शन हुए उन सभी विद्यार्थियों की फोटो आपके सामने डिस्प्ले की जा रही है। उनका नाम दिया जा रहा है, उनके पिता का, उनके गांव का नाम, तहसील जिले का नाम, उनकी रैंक, उनके रोल नंबर और भी उनकी पोस्टिंग और जो एड्रेस है उनका एड्रेस, उन्हीं जिलों में इनकी पोस्टिंग हुई है। मैं तमाम स्टूडेंटों का रिजल्ट आपके सामने डिस्प्ले कर रहा हूं। तो जितने भी साथी लाइव जुड़े हैं सभी एक बार वीडियो की लिंक को आप शेयर कर दीजिए और आप सभी के लिए एक बहुत अच्छी खुशखबरी सुनाऊंगा आपको। तब तक आप इंतजार करिए, दस पंद्रह मिनट की बात है, उसके बाद में अपन बात करेंगे Agriculture Supervisor भर्ती 2022 के बारे में। आपके सामने डिस्प्ले करूंगा कृषि विभाग की तमाम आरटीआई, कृषि विभाग के पूरे डॉक्यूमेंट्स। तो चलिए बने रहिए हाँ बिल्कुल, आप सभी के क्वेश्चनों का जवाब दूंगा। तो हमारे बीच में डिस्प्ले के सामने आप प्रदर्शित की जा रही है मिस्टर, आप जानते हो सुशीला सिरोहिया, जो जो कि पूरे राजस्थान के अंदर महिला वर्ग में इसकी फर्स्ट रैंक आई है। तो asp संस्थान इनके सिलेक्शन होने के उपलक्ष्य में और फर्स्ट रैंक आने के उपलक्ष्य में पूरे तमाम asp परिवार की ओर से इनको हार्दिक शुभकामनाएं। और नाम है सुशीला सिरोहिया और हस्बैंड के नाम है प्रदीप बेड़ा। रोल नंबर है इनके बयालीस अट्ठारह पचपन और गांव कुराड़िया, तहसील मेड़ता सिटी नागौर से है। और आप सभी को पता है इनका एफएसओ फूड सेफ्टी ऑफिसर 2018 वाली भर्ती में, 2019 वाली भर्ती में भी इनका asp संस्थान से ही चयन हुआ था। तो पहली रैंक, और आपको बता दूं इनकी जो पहली रैंक आई है ये महिला वर्ग के अंदर आई गई है। अगर ओवरऑल रैंक की बात करें तो पूरे राजस्थान में इनकी ओवरऑल रैंक जो आई है वो पांचवी रैंक आई है। पांचवें नंबर पे इनका नंबर आया और महिला वर्ग में इनकी फर्स्ट रैंक पूरे राजस्थान में आई है। दूसरी फोटो आपको दिखाई दे रही होगी, इनकी सेकंड रैंक आई है देवी सिंह जी, फादर्स नेम है इनका अर्जुन सिंह जी और गांव का नाम है काकालवारा, तहसील है अराई, अजमेर, राजस्थान से। इनके ईडब्ल्यूएस या आप बोल सकते हो जनरल वर्ग में पूरे राजस्थान के अंदर सेकंड रैंक आई है और इनको भी बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आपके सामने दिखाई दे रहा होगा देवी सिंह जी। और अगर ओवरऑल रैंक की बात करें तो पूरे राजस्थान के अंदर इनकी ओवरऑल दसवीं रैंक आई है। तो हमारे संस्थान से फर्स्ट रैंक और सेकंड रैंक कैटेगरी की जो आई हुई है उनके बारे में डिस्प्ले कर दिया गया। बाकी जो रैंकें हैं, अब जो भी नेक्स्ट स्टूडेंटों की रैंकें हमने प्रदर्शित की है तो वो सब मिक्स में, जो पीडीएफ बनाई गई है वो सब मिक्स में, तो किसी की दसवीं रैंक है, किसी की पचासवीं है, किसी की सौवीं है, किसी की दो सौवीं है। तो अब कंटिन्यू सीरियल वाइज से आपको रैंक डिस्प्ले नहीं हो पाएगी, माफी चाहता हूं। और स्टार्ट में ही मैं आपको बताना चाहूंगा, देखो हमने परीक्षा परिणाम जो आपके सामने डिस्प्ले किया गया उन सभी को पूर्ण पारदर्शिता और पूरी तरीके से मतलब करेक्ट करेक्शन लेस इसको डिस्प्ले किया जा रहा है। फिर भी किसी विद्यार्थी के नाम, फादर्स नेम या उसके गांव के एड्रेस में कुछ त्रुटि हो सकती है, उन सभी के लिए मैं विनम्र क्षमा याचना। और रही बात पारदर्शिता की, तो आप सभी इसको रिजल्ट को जो देख रहे हैं, एक भी स्टूडेंट आप इस दुनिया में कोई साबित नहीं कर सकता कि ये स्टूडेंट asp का स्टूडेंट नहीं है। ये आप सभी जानते हैं, पुराने रिजल्ट में भी जानते हैं, अभी के में जानते हैं। एक भी स्टूडेंटों का अलीगल तरीके से आपके सामने डिस्प्ले नहीं किया जाएगा। कितने ही बहुत से इंस्टीट्यूट है जो कर देते हैं, लेकिन asp संस्थान कभी भी किसी विद्यार्थी का फर्जी रिजल्ट जारी नहीं कर जाएगा। अगर फिर भी किसी विद्यार्थी को इस मामले में कोई शंका हो तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर जो आपकी डिस्प्ले के ऊपर चल रहे हैं उन नंबरों पे आप नाम भेजकर जिस स्टूडेंट की आपको डिस्प्ले किया जा रहा है उन स्टूडेंटों की आप डिटेल मांग सकते हैं। मैं ये जितने भी स्टूडेंट हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों के। चलिए दोस्तों नेक्स्ट बात करें, समय अभाव है, नाम है नरेश कुमार सैनी जी और ये रहने वाले हैं विराटनगर जयपुर के, इनको भी बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें राहुल कुमार जाटव जी जो कि रहने वाले करौली राजस्थान के, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने के उपलक्ष्य में संस्था परिवार की ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। इसके अलावा बात करें चेतन लाल डामोर जी, ये टीएसपी से हैं, बांसवाड़ा राजस्थान से हैं और इनका भी कृषि पर्यवेक्षक में सिलेक्शन होने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करूं धनराज बैरवा जी, एससी कैटेगरी से हैं और अजमेर जिले के रहने वाले हैं। हरिओम बैरवा जी इनका, इनके फादर्स का नाम है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं पूरे राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट बात करें ऋषिकेश मीणा जी और ये रहने वाले हैं बूंदी के। राजस्थान का ऐसा कोई सा भी जिला नहीं बचा जहां से asp के विद्यार्थियों का सिलेक्शन नहीं हुआ। तो बड़े गर्व की बात है, पूरे राजस्थान के अंदर asp का डंका इस साल भी बचा है, पिछली 2018 भर्ती में बजा है और जो नेक्स्ट वैकेंसी आने वाली उसमें भी asp का डंका बजेगा। बस आप सभी का प्यार और सपोर्ट यूं ही बरकरार रहे। नेक्स्ट बात करें सुरेंद्र कुमार जी, फादर्स नेम है राजवीर सिंह जी और ये झुंझुनू के रहने वाले हैं और इनका भी कृषि पर्यवेक्षक भर्ती में चयन हुआ, इनको भी बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें दिनेश कुमार जी, यह रहने वाले हैं भादरा हनुमानगढ़ के और इनका भी कृषि पर्यवेक्षक भर्ती में सिलेक्शन होने पर हार्दिक शुभकामनाएं। बिल्कुल मैं आप सभी के कमेंट्सों का जवाब लास्ट में दूंगा क्योंकि स्टूडेंटों की संख्या 329 है और अगर आप आज लाइव लेना चाह रहे हो तो बहुत लंबा लाइव हो जाएगा, इसलिए मैं माफी चाहता हूं आपके कमेंट्स। आप पहले एक बार स्टूडेंटों का जितना जल्दी हो सके नाम देख लीजिए, उनके नंबर देख लीजिए, उनका कहां का रहने वाला है, सिलेक्शन देख लीजिए, उसके बाद में आपके कमेंट्सों का जवाब मैं सभी के कमेंट्सों का जवाब दूंगा। प्लस कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2022 के बारे में विशेष चर्चा करूंगा। आपको आरटीआई और सभी जितनी भी वैकेंट पोस्ट हैं, कितनी पोस्ट हैं, कितने पदों में भर्ती आ सकती है, उन सभी के बारे में तमाम चर्चाएं करूंगा। हाँ, लाइक भी आप करते रहो। नेक्स्ट बात करें आशीष, आशीष जोशी, पप्पू राम जी इनके फादर्स का नाम है और ये धौलपुर के निवासी है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने के उपलक्ष्य में हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें सीताराम साहू, सीताराम साहू बीकानेर जिले के रहने वाले हैं और इनको भी कृषि, मेरा वैसे बहुत सबसे फेवरेट स्टूडेंट रहा हुआ है, इसलिए इसको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नाम बात करें अजय प्रकाश यादव जी, कैलाश चंद यादव जी और ये चोमू जयपुर के रहने वाले हैं और इन्होंने भी संस्था परिवार का नाम रोशन किया है। अगर बात करें नेक्स्ट अशोक कुमार गुजर जी, गुजर की बात करें और ये रहने वाले विराटनगर जयपुर से। नेक्स्ट बात करें दीनदयाल सरस्वती, ये रहने वाले हैं डिस्ट्रिक्ट गंगानगर के रहने वाले, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। विकास सेवदा जी कह रहा मैं जानता हूं सर दिनेश को भी, मैं भी बादरा से ही हूं। बिल्कुल आपका साथी कृषि पर्यवेक्षक बन चुका है, हम दुआ करते हैं भगवान से आप भी कृषि पर्यवेक्षक बने। अवधेश कुमार जी ये बहुत पुराना स्टूडेंट है और चार साल से, पिछले चार साल से asp संस्थान का सदस्य रहा हुआ है, स्टूडेंट रहा हुआ है और आज जाके इसको सफलता मिली, इसको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। रहने वाले हैं बारह, छिपा बड़ौद बारह। नेक्स्ट बात करें पुष्पा धाकड़, यह है प्रतापगढ़, छोटी सांदरी प्रतापगढ़ से, इनको कृषि पर्यवेक्षक बनने पे बहुत बहुत शुभकामनाएं। बात करें आकाश राठौड़ जी जो कि रहने वाले हैं बूंदी से, और इन सभी विद्यार्थियों को जो जिले दिए गए हैं उन जिलों के अंदर ही क्या होगा Agriculture Supervisor. नमस्कार सीताराम जी, आपका बहुत बहुत आभार। मदन लाल, मदन लाल भादु जी, आप पिछले छह साल से जुड़े हुए हो और मुझे पता है आपकी जितनी बदकिस्मत है उतनी शायद मैंने आज दिन तक किसी स्टूडेंट की नहीं देखी, लेकिन आप निराश ना हो, भगवान आपके साथ ऐसा करेगा जो दुनिया याद रखेगी। भगवान देर है, भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं। अब की बार भर्ती में जरूर आपका चयन होगा। ये asp परिवार नहीं, मैं मेरे दिल की आंतरिक गहराइयों के साथ बोल रहा हूं, आप निराश ना हो, लगातार प्रयास करते रहिए। नई भर्ती की न्यूज आप ही दे सकते हो। बिल्कुल अभी आपको खुशखबरी दूंगा, आप टेंशन ना लें। बहुत परेशान थे आप भी और मैं भी परेशान था, बहुत दिनों बाद में मैं लाइव आपके बीच में रूबरू हुआ हूं क्योंकि ऑफलाइन बैचों में समय नहीं मिल पा रहा था। आप निश्चिंत रहिए, जो भी आपको जानकारी दूंगा बिल्कुल ऑथेंटिक दूंगा, कृषि विभाग की लिखित में दूंगा और आरटीआई भी मैंने लगा रखी है, आरटीआई भी आपको डिस्प्ले करूंगा, बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी। आप निश्चिंत रहिए, नहीं आएगी वो भी बताऊंगा, आएगी वो भी बताऊंगा, जो भी बात है बिल्कुल ऑथेंटिक बात बताऊंगा ताकि आपकी आत्मा को संतुष्टि मिल सके। चलिए मैं बात कर रहा हूं आकाश राठौड़। नेक्स्ट बात करें हंसा वर्मा, यह है जयपुर किशनगढ़ रेनवाल की रहने वाली है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पे हार्दिक शुभकामनाएं। राजेश मेघवंशी, ये गंगवार मालपुरा टोंक के निवासी है और टोंक जिले के कृषि पर्यवेक्षक सबसे ज्यादा यहीं से बने हैं। बात कर रहे हैं संदेश सिंह जी, और यह है बिहार से। और ध्यान रखना, बहुत से विद्यार्थी कहते हैं कि आउट ऑफ स्टेट के विद्यार्थी भी जुड़े हुए हैं, आउट ऑफ स्टेट के विद्यार्थी क्या कृषि पर्यवेक्षक बन सकते हैं? तो आपके सामने देख लीजिए, ये ऑनलाइन का स्टूडेंट था संदेश सिंह जी, सुभाष सिंह जी इनके पापा का नाम है, और बाईकुंतपुरा सिसाई बाजार गोपालगंज बिहार के रहने वाले हैं, जो राजस्थान में आके कृषि पर्यवेक्षक बने हैं। और ये asp की देन है। Out of student, out of state के स्टूडेंट भी agri selection point में ऑनलाइन तैयारी करके ही कृषि पर्यवेक्षक बन रहे हैं। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, तीन सौ सिलेक्शन हुए, उनमें से 87 स्टूडेंटों का सिलेक्शन ऑनलाइन के माध्यम से, बाकी जितने भी स्टूडेंट बचे ऑफलाइन के माध्यम से बचा हुआ है। और आप एक भी स्टूडेंट का फर्जी परिणाम asp संस्थान द्वारा जारी नहीं किया जा रहा, आप निश्चिंत रहिए। इन सभी स्टूडेंटों की आप डिटेल अगर आप मैं हमारे संस्थान के जो संस्थान की जो वेबसाइट है उस पर कल डिस्प्ले किया जाएगा, आप उस पर देखिए, सभी का गांव का और मोबाइल नंबर भी आपको डिस्प्ले किए जाएंगे। तो आप इन सभी विद्यार्थियों से आप बात भी कर सकते हैं, क्योंकि ये अभी वर्तमान में कृषि पर्यवेक्षक बने हुए। जवाहर शेखर कह रहा सर मेरे 0.01 से रह गया, ऐसी में हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, अभी तेईस तिरपन पोस्टें बाकी है। हिस्ट्री राकेश वर्मा जी कह रहे सर आपके यूट्यूब से पढ़कर मेरा दो सौ चौरासीवीं रैंक पे चयन हुआ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल हंसराज जी, आपने खैर फोटो तो नहीं भेज पाए, लेकिन हम एक खुशी है कि आपका सिलेक्शन हमारे संस्थान के द्वारा हुआ। हम भगवान से दुआ करते हैं और भी स्टूडेंट जो जुड़े हुए हैं उनका भी सिलेक्शन asp संस्थान परिवार से हो। नेक्स्ट बात करें सुनील कुमार धाकड़ जी, जो कि बिजोलिया भीलवाड़ा के रहने वाले, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक और बहुत एज हो चुकी थी इनकी एज सुनील कुमार धाकड़ जी की लास्ट स्टेज पे थे, लेकिन भगवान ने इनके साथ ऐसा किया कि ये परिकल्पना भी नहीं कर पाए और इनका भी कृषि पर्यवेक्षक में चयन होने पे देखो ऐसी खुशी मिलती है जब कोई लास्ट स्टेज पे हो और उसका कृषि पर्यवेक्षक में भगवान चयन करे, बहुत खुशी मिलती है। नेक्स्ट बात करें भंवरलाल गुर्जर जी, देखो गुजरों के स्टूडेंट आजकल गुजर और मीणा जाति के जितने भी स्टूडेंट हैं सबसे ज्यादा asp में पढ़ पा रहे हैं और asp संस्थान की बदौलत है कि जितने भी आजकल लोग कहते थे कि आरक्षण की वजह से उनका कम परसेंटेज आती, इतना कंपटीशन बढ़ चुका है एससी एसटी चाहे कोई सी कैटेगरी हो, और आने वाले दिनों में तो आप देखना सब कैटेगरियों की परसेंटेज सेम जाएगी, एक दो नंबर का ऊपर नीचे फर्क पड़ता है। बाकी आजकल एससी हो चाहे एसटी हो, हर जाति में कंपटीशन सबसे खतरनाक हो गया। तो आप इन चीजों को आरक्षण वाले ये मुद्दों पर आप बात ना करें कि आरक्षण की वजह से हो जाता है, कुछ भी नहीं है। आरक्षण एक मात्र एक नाम मात्र का रह गया, क्योंकि हर स्टूडेंट आजकल चाहे एसटी का हो चाहे एसटी को, खतरनाक कंपटीशन बढ़ रहा है और आने वाले दिनों में तो आप देखना आरक्षण का कोई मतलब ही नहीं रहेगा। नेक्स्ट बात करें अजय निनामा जी, ये टीएसपी से है, प्रतापगढ़ से, और पीपल खूंट इनकी तहसील है और इनका भी सिलेक्शन कृषि पर्यवेक्षक में होने पर इनको हार्दिक शुभकामनाएं। 190, 190 भी इनकी रैंक थी। नेक्स्ट बात करें सिद्धार्थ चतुर्वेदी जी, और ये है जयपुर के आंधी, गांव का नाम था इनका आंधी, तहसील आंधी, और आंधी में आप देखो इन्होंने सिलेक्शन लेकर उनके गांव में भूचाल आना दिया। नेक्स्ट बात करें नरेश कुमार बगोरा जी, और यह है डूंगरपुर के। अब टीएसपी के इतने स्टूडेंट, टीएसपी की आधी सीटों पर asp का कब्जा, सबसे बड़े गर्व की बात है, मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है।
कि टीएसपी की जितनी भी सीटें थी उसमें 50% सीटों पर asp का कब्जा, तो आपके लिए और हमारे लिए गर्व की बात है। और राजस्थान के इतिहास में अब तक के कृषि के इतिहास में asp संस्थान से सात सौ तिरसठ स्टूडेंटों का अगर agriculture supervisor में सिलेक्शन हो रहा है तो ये हमारे लिए भी गर्व की बात है। asp के हर जिले में तीस, कम से कम तीस agriculture supervisor आपको मिल रहे हैं, ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है। नेक्स्ट बात करें धर्मराज मीणा जी, जो कि रहने वाले हैं कोटा के, और इनका भी कृषि पर्यवेक्षक में सिलेक्शन हुआ, हमें बहुत खुशी हुई। सुनीता कुमारी बिजानिया जी, इनका विधवा कोटे से, सॉरी तलाकशुदा कोटे से इनका सिलेक्शन हुआ और ये रहने वाले श्री माधोपुर डिस्ट्रिक्ट सीकर से, जो कि asp के ऑनलाइन स्टूडेंट रह चुके हैं। नेक्स्ट बात करें कालूलाल नागर, ये ऑफलाइन का स्टूडेंट था, बूंदी का था, बहुत सिंसियर था और इसकी जो रैंक आई है वो चार सौ अड़तालीसवीं रैंक आई है। मुझे बहुत खुशी हुई। इसका एक साथी उस इसका एक साथी को ये छोड़ गया और उसको बदकिस्मती दो तीन नंबरों से रह गया, लेकिन खुद लग गया। नेक्स्ट बात करें शीला निनामा जी, ये भी प्रतापगढ़ से है, ये भी टीएसपी से हैं और इनका भी सिलेक्शन हुआ, हमें बहुत खुशी हुई। नेक्स्ट बात करें रजनीश कुमार मीणा जी, और ये करौली के हैं, टोडा भीम के रहने वाले हैं और इनका कृषि पर्यवेक्षक बनने पर इनको भी बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें नरेश कुमार सैनी जी, जो कि रहने वाले विराटनगर जयपुर से, इनका कृषि पर्यवेक्षक बनने पर बहुत बहुत शुभकामनाएं। प्रदीप मीणा जी, जो कि रहने वाले हैं बूंदी से, तो बूंदी हो चाहे सवाई माधोपुर हो, चाहे टोंक हो, चाहे पूरा टीएसपी हो, चाहे अलवर हो, ऐसा कोई जिला नहीं छूटेगा जहां पर asp का स्टूडेंट नहीं मिलेगा। नेक्स्ट बात करें राकेश पुरोहित जी, जो कि भीलवाड़ा से हैं और भीलवाड़ा में इनका सिलेक्शन हुआ, इनको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। मनोज मंडावत जी, जो कि नागौर से आ गए और नागौर से आपको पता ही है फर्स्ट रैंक कैटेगरी के अंदर महिला वर्ग में पूरे राजस्थान में पहली रैंक जो नागौर से प्राप्त हुई है, उनके लिए भी। संजय गुजर भी रह गया, हनेश गुजर बता रहा, संजय गुजर भी रह गया बेटा, एक नंबर से डेढ़ नंबर से रह गया। गणपत सिंह जी ये भूतपूर्व सैनिक है, एक्स आर्मी है, इनको सैल्यूट करता हूं, इन्होंने पहले देश सेवा की और अब ये किसानों की सेवा करेंगे। तो इनका अलवर का नाम नहीं आ रहा बेटा, आएगा अलवर का नाम बहुत आएगा, अभी तो अभी तो शुरुआत हुई है। नेक्स्ट बात करें प्रदीप मीणा जी, जो कि कोटा राजस्थान के रहने वाले हैं, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने में हार्दिक शुभकामनाएं। अगला बात करें कविता मीणा जी, ये चोमू जयपुर के रहने वाली है और इनको कृषि पर्यवेक्षक बनने पर ढेरों शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें तो अगर अगला जो नंबर है वो है कोटा राजस्थान का और नाम है विक्रम मीणा।
विक्रम मीणा, इन्होंने भी ऐसा कारनामा किया कि अपने माँ बाप, समाज, पूरे जाति, पूरे राजस्थान का नाम रोशन किया। अगला नाम है विशाल अटल जी, जो भी लक्ष्मणगढ़ अलवर से हैं, अभी अलवर के स्टूडेंट करें, अलवर का सर नजदीक जाके रह गए आपसे ही पढ़कर। कैलाश चंद कुमावत जी, आपका होगा भगवान होगा, आप टेंशन ना लो, मैं अभी आपके लिए खुशखबरी ला रहा हूं बहुत जल्द, बस थोड़ा सा रिजल्ट डिस्प्ले कर दिया जाए, उसके बाद में पूरा परिणाम आपको कल हमारी जो संस्थान की वेबसाइट है उस पर पूरा डिस्प्ले कर दिया जाएगा, स्टूडेंट के मोबाइल नंबर भी डाल दिए जाएंगे। आप स्टूडेंटों से भी बात करें, कैसे उन्होंने तैयारी की, कैसे वो सफल हुए, उन तमाम बातों की बात करेंगे। नेक्स्ट बात करें रामअवतार बणजारा जी, ये भी कहां पे हैं, बूंदी के रहने वाले हैं और बणजारा जाति में इन्होंने ऐसा कारनामा किया क्योंकि इन्होंने बताया कि ये पहले स्टूडेंट है इनकी जाति बिरादरी में वहां के रहने वाले, वहां पहला स्टूडेंट है मारो अलवर, बिल्कुल आ गया तुम्हारा अलवर आ गया। नेक्स्ट बात करें, अभी तो झालावाड़ बाकी था, सोनू कारपेंटर, और सोनू कारपेंटर है झालावाड़ से, और आपने नाम सुना होगा मिसरोली, रायपुर, झालावाड़ के भवानी मंडी के पास। नेक्स्ट बात करें नागरमल जी, और ये रहने वाले हैं सीकर के, नीम का थाना सीकर, और इन्होंने भी बहुत अच्छा काम किया और कृषि पर्यवेक्षक लास्ट स्टेज पे आकर कृषि पर्यवेक्षक में इनका चयन हो गया, मतलब उम्र के लास्ट पड़ाव में आके। अगला बात करें मोहनलाल जी परमार, ये वापस फिर टीएसपी से आ गए डूंगरपुर से, और मैं बता रहा था आपको टीएसपी की जितनी भी सीटें थी उस पे asp का आधा कब्जा, पूरा राजस्थान एक तरफ, पूरे संस्थान एक तरफ और asp संस्थान एक तरफ, मतलब पूरे टीएसपी को हमने कवर कर लिया। ये बहुत अच्छी खुशखबरी थी क्योंकि हमने जो ऑनलाइन कोर्स था उसके माध्यम से और ऑफलाइन स्टूडेंटों के माध्यम से पूरे टीएसपी को कवर किया। अदर स्टेट की बात करें, अदर स्टेट से भी बहुत से तीन स्टूडेंटों का सिलेक्शन हुआ asp से, जो कि एक यूपी से था, एक एमपी से था और एक बिहार से था, और बाकी स्टूडेंटों से भी बहुत से विद्यार्थियों का सिलेक्शन हुआ। नेक्स्ट बात करें पर दीपेंद्र शर्मा जी, जो कि धौलपुर से हैं, दीपेंद्र शर्मा जी, और इनकी जो रैंक थी ग्यारह सौ चौसठवीं इनकी रैंक प्राप्त की। नेक्स्ट बात करें सरवना राम जी, जो कि बीकानेर से थे, और जो इनके चेहरे पे जो मुस्कुराहट है वो मुस्कुराहट मैं भगवान से दुआ करता हूं हमेशा बनी रहे, हमेशा बनी रहे सर। नेक्स्ट बात करें अशोक जाट, जो कि हनुमानगढ़ से, बादरा हनुमानगढ़ के रहने वाले हैं, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक, और इन्होंने तो जो अपनी फोटो भेजी है वो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर की फोटो भेजी है। आगे बात करें विनोद कुमार मीणा जी, जो कि बूंदी के रहने वाले हैं, बूंदी के रहने वाले, इन्होंने भी कृषि पर्यवेक्षक बनने के बाद मैंने बड़े भाई के मंगल जी से बात की है। बिल्कुल हनेश जी, सर भर्ती के बारे में बात कर लो ना बेटा, थोड़ा सा और समय, थोड़ा सा और बात कर ले और कुछ विद्यार्थी और लाइव जुड़ जाए। आप कोशिश करो इस लिंक को आप जितने विद्यार्थियों के पास शेयर करो, मैं पूरी आपको डिटेल पूर्ण आत्म संतुष्टि के साथ आपको पूरी तरीके से सेटिस्फाई करूंगा, ना टेंशन ले। आप और स्टूडेंटों को जोड़ ले, उसके बाद में अपन तब तक ये रिजल्ट परिणाम शो करते रहे, उसके बाद में अपन पूरी भर्ती के बारे में आपको पूरी तरीके से संतुष्ट करने का प्रयास करूंगा। नेक्स्ट बात करें जसकरण दान जी, जो कि चौहटन बाड़मेर के रहने वाले और बाड़मेर का नाम अब तक नहीं आया था, लेकिन आपके सामने डिस्प्ले पे आ चुका है। डूंगरा राम जी, ये भी बीकानेर जिले के हैं और ईश्वर लाल जी इनके फादर्स नेम है और पांच सौ तिहत्तरवीं रैंक प्राप्त कर कर इन्होंने ऐसा कीर्तिमान स्थापित किया जो हमारे लिए बड़े गर्व की बात है। अगली बात करें मनीष कुमार मीणा जी, जो कि नैनवा बूंदी के रहने वाले हैं और बूंदी से कितने स्टूडेंटों का सिलेक्शन हुआ। पिछले साल भी आधे बूंदी और आधे झालावाड़ में asp के स्टूडेंट थे और अब की बार भी टोंक, बूंदी और झालावाड़ के अंदर आधे asp के स्टूडेंट है। बात करें वेद प्रकाश मीणा जी, जो कि टोडा भीम करौली और करौली बराबर की टक्कर ले रहा, करौली टक्कर ले रहा। नेक्स्ट बात करें बातुल, बातुल जी ये भी कहां के आगे, करौली, बरौली नहीं है, सॉरी बरौली छार, और ये है भरतपुर के, बहुत ही बरौली छार के हैं, भरतपुर जिले के रहने वाले। बारह का नाम आएगा बेटा, आएगा, जल्दी भर्ती आएगी। भर्ती के बारे में बात करेंगे सुरेश कुमार जिंगर जी, जो कि बालोतरा बाड़मेर के हैं और बालोतरा बाड़मेर काफी फेमस इलाका है। नेक्स्ट बात करें विष्णु मीणा, मेरा बहुत ही बड़ा फेवरेट स्टूडेंट, 2017 से asp के साथ जुड़ा हुआ है और जब तक कृषि पर्यवेक्षक नहीं बना कोचिंग को छोड़ के नहीं गया। एक ही जिद थी कि मैं कृषि पर्यवेक्षक बनूंगा, मैं मेरे माँ बाप का सपना पूरा करूंगा और आज वो सपना पूरा साकार कर दिया। और विष्णु कुमार ने सवाई माधोपुर के निवासी थे। विनोद रोज बीकानेर, लूण करणसर बीकानेर, लूण करणसर बीकानेर से हैं। मनीष मीणा जी जो कि टोंक मालपुरा के निवासी है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। कविता देवी यादव जो कि विराटनगर जयपुर से और विराटनगर छोटे से कस्बे, खैर बहुत बड़ा कस्बा है, वहां से चार स्टूडेंट अभी इस कृषि पर्यवेक्षक भर्ती में अब तक डिस्प्ले किए जा चुके हैं। आगे और स्टूडेंट आते रहेंगे। बात करें रोहित उमारिया जी, और ये जयपुर के हैं, किशनगढ़ रेनवाल के, और बहुत ही छोटी उम्र में इन्होंने कृषि पर्यवेक्षक बन गए। मतलब जब फॉर्म भरे थे तब ही शायद इनकी एज 18 साल हुई थी और पहली, पहली एग्जाम में इन्होंने ऐसा कीर्तिमान स्थापित कर दिया जो इनके घर वालों के लिए, समाज के लिए बड़े गर्व की बात है। श्रवणालाल चौधरी जी, इन ये थे एक्स आर्मी और मेरे 105 नंबर के स्टूडेंट बहुत से जुड़े हुए लाइव भी 105 नंबर बैच में थे कृषि पर्यवेक्षक ऑफलाइन में, और ये थे भूतपूर्व सैनिक। इनको सैल्यूट करता हूं, इन्होंने देश सेवा की और अब किसानों की सेवा करेंगे। नेक्स्ट बात करें मनराज पड़ोदा जी, और 2018 से ये रहने वाले निवासी है सराधना अजमेर की, जहां का आपने नाम सुना होगा Saradhana Ajmer. Doctor R S Paroda, doctor R S Paroda वहां की निवासी है। और आरएस परोदा को कौन नहीं जानता, जो आईसीआर के डीजी रह चुके हैं, राजस्थान के एकमात्र निवासी, इनके गांव की है मनराज परोदा। इनका कृषि पर्यवेक्षक में सिलेक्शन होने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें प्रभुदयाल यादव, जो कि राजस्थान पुलिस में थे। इन्होंने समाज की ही नहीं हर मानव की सेवा की, राजस्थान पुलिस में अपना कर्तव्य निभाया और 2013 से नहीं 2008 से मेरे क्लासमेट रह चुके हैं। मेरे क्लासमेट से इन्होंने 2013 में कृषि सॉरी राजस्थान पुलिस ज्वाइन किया और जयपुर में इनकी पोस्टिंग थी। और इन्होंने 2020 में जब कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती आई तब इन्होंने asp से ऑनलाइन कोर्स लिया। लगातार मेरे से मिलते रहे, मैं इनको ज्ञान देता रहा, मेरा क्लासमेट है और आज इसका कृषि पर्यवेक्षक में सिलेक्शन हुआ, इसके लिए इसको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें उमेश वर्मा जी, जो कि टोंक निवासी है, निवाई टोंक के हैं और इनका भी कृषि पर्यवेक्षक में सिलेक्शन हुआ, हमें गर्व की बात है। नेक्स्ट बात करें सियाराम गुर्जर, जो कि इनकी रैंक है 428वीं और अजमेर निवासी है और गुर्जर जाति के इन्होंने नाम रोशन किया। नेक्स्ट बात करें ताराचंद बुनकर जी, जो कि शाहपुरा जयपुर के निवासी है, इनका भी कृषि पर्यवेक्षक में सिलेक्शन होने पर हार्दिक शुभकामनाएं। बद्री प्रसाद शर्मा जी, जो कि बूंदी के हैं और फिर बूंदी आ चुका है आपके बीच से, इनका भी कृषि पर्यवेक्षक में सिलेक्शन होने पर हार्दिक शुभकामनाएं। विनोद कुमार मीणा की डिटेल बताओ सर, मम्मी का मगर में विनोद कुमार मीणा बेटा लाइव खत्म हो आप उस समय आप एक बार किसी भी स्टूडेंट की मेरे जो नंबर डिस्प्ले चल रहे हैं उनकी आप नाम भेजे, आपके सामने नाम है, रैंक दी हुई है, आप पूरी डिटेल मेरे से प्राप्त करें, एक बार लाइव चलता है। धर्मेंद्र कुमार यादव, इनकी 413वीं रैंक है और चोमू जयपुर के निवासी है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। बात करें मनीष चौधरी, मनीष चौधरी ये किशनगढ़ अजमेर के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें पूजा यादव जी, और ये आंखों से इनको कम दिखाई देता है और इन्होंने अपने माँ बाप के सपनों को साकार किया। और देखो कहते हैं कि किस्मत कभी भी बदल सकती है, इन्होंने भगवान ने इनके साथ ऐसा किया जो हर किसी के किसी के साथ नहीं करना चाहिए था, लेकिन इन्होंने अपने हौसले हौसले से वो मुकाम हासिल किया। हमें गर्व है ऐसी महिला, ऐसी बच्ची का सिलेक्शन होने पर हमें बहुत खुशी मिली, इनका कृषि पर्यवेक्षक में सिलेक्शन हुआ। नेक्स्ट बात करें शारदा देवी चौधरी, जो कि मोजमाबाद जयपुर की निवासी है। जगदीश चौधरी, इन्होंने 890वीं रैंक प्राप्त करके asp संस्थान का मान बढ़ाया और अपने घर परिवार समाज का मान बढ़ाया, उसके लिए भी इनको हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें महेश कुमार जी, और ये भरतपुर के हैं, बयाना भरतपुर के, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नई कृषि पर्यवेक्षक भर्ती कब आएगी बताओ ना सर, मैं बता रहा हूं कुछ देर और आप एक एक बार इस लिंक को शेयर कर दो, मैं आपको पूरी तरीके से कृषि पर्यवेक्षक भर्ती की पूरी हिस्ट्री बताऊंगा, कृषि विभाग के डॉक्यूमेंट्स बताऊंगा। आप प्लीज प्लीज आप थोड़ा सा वेट कर ले, क्योंकि अभी आप ये कहोगे फोटो में दिखाना बंद कर दूंगा, आप ये चिल्लाओगे कि पंद्रह फोटो दिखा दी, ये लिख दिया तीन सौ उनतीस सिलेक्शन, तो फिर आप दोनों तरफ ही लोग हैं। इसलिए मेरे को पहले फोटो दिखाना अनिवार्य है, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया था कि कोई किसी भी स्टूडेंट को आप फर्जी अगर घोषित करते हो तो आपको मुंह मांगी इनाम asp संस्थान द्वारा दी जाएगी। इसलिए पूर्ण पारदर्शिता के साथ समय थोड़ा सा लेट हुआ, क्योंकि परिणाम जारी किए हुए लगभग पंद्रह से बीस दिन हो गए। हमें परिणाम बनाने में बहुत समय लग गया, क्योंकि मैं कहीं थोड़ा सा बाहर चला गया था, आठ दस दिन में संस्थान में नहीं था, इसलिए हमें समय लग गया। लेकिन हमने पूर्ण पारदर्शिता के साथ किसी भी स्टूडेंट को आप गलत साबित नहीं कर सकते हो, ये asp की पहचान है। तीन सौ उनतीस डंके की चोट पर asp संस्थान से तीन सौ उनतीस सिलेक्शन हुए, जो कि पूरे राजस्थान के अंदर किसी भी संस्थान में इतने सिलेक्शन नहीं हुए। आ, हो सकता है बहुत से संस्थान आपको पोस्टरों में लिख सकते हैं चार सौ प्लस सिलेक्शन, आठ सौ प्लस सिलेक्शन, सात सौ सिलेक्शन, पांच सौ सिलेक्शन, लेकिन कोई भी संस्थान तीन सौ उनतीस फोटो में जितने सिलेक्शन वो शो कर रहा है उतने की आधी फोटो भी आपके सामने डिस्प्ले नहीं करेगा। ये मेरा वादा है, ये मेरा एक्सपीरियंस बोलता है। अगर कोई कोई संस्थान आपको दो सौ सिलेक्शन शो कर रहा है कि हमारे संस्थान से दो सौ, तो वो संस्थान से आप सौ फोटो मांग लेना कि आप सौ फोटो भेज दीजिए, नहीं भेज सकते। asp संस्थान है तीन सौ उनतीस डिस्प्ले कर रहा। चले भूख ले, भूख लगने लगी यार, थोड़ी सी देर और रुक जाए यार, मैं भी भूखा हूं, मैं भी भूखा हूं। नेक्स्ट बात करें बुधाराम सैनी जी जो कि नागौर से निवासी है। हाँ मैं थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूं, चलिए इनमें मैं थोड़ा सा फास्ट कर लेता हूं। बुधाराम सैनी जी जो कि नागौर निवासी है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। अशोक कुमार मीणा जी जो कि भीलवाड़ा के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक, हाँ बांसवाड़ा आ गया बेटा, दो बार आ गया। नेक्स्ट बात करें वीरेंद्र सुमन जी, जो कि बारह से अभी चिल्ला रहे थे बच्चे, बारह का नाम नहीं है तो ये बारह से आगे अपने वीरेंद्र सुमन जी। नेक्स्ट बात करें गिरीश प्रसाद गुर्जर जी जो कि अलवर है, थाना गाजी अलवर से, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। मुका, मुकेश कुमार जी रूंडला जो कि फुलेरा के निवासी है, फुलेरा जयपुर के अंदर आता है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें दुलीचंद जी कुमावत जो कि जोबनेर के निवासी है और इंदिरा कॉलोनी निवासी है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें अशोक कुमार स्वामी जो कि हनुमानगढ़ से नोहर के रहने वाले हैं, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। सर पुराने स्टूडेंट को कोर्स में छूट दीजिए, कोर्स में छूट दूंगा, आप टेंशन ना ले, आठ सौ अट्ठासी रुपए का वही छूट है। अभी नया कंटेंट डल रहा है, एग्रोनॉमी को छोड़ के सभी सब्जेक्टों के नए वीडियो चालू कर दिए ऐप के अंदर, नए लेटेस्ट इसी वर्ष के लेटेस्ट अपडेट किए हुए पूरे वीडियो, तो आप आठ सौ अट्ठासी रुपए में खरीद सकते हो। सुखाराम जी जो कि नागौर निवासी है, इनका नाम छोटा है लेकिन इन्होंने काम बहुत बड़ा किया है, इनको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। और छोटी सी उम्र में, मतलब 20 साल की उम्र में कृषि पर्यवेक्षक बन के अपने माँ बाप के। राम जाखड़ जी जो कि सरदार शहर चूरू के निवासी है और चूरू का नाम जैसलमेर भी आएगा बेटा, आ रहा आ रहा टेंशन ना ले। अरे दयाल जाट है, ये है निवासी है अजमेर के, दयाल जी को भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। अमन पोसवाल जी जो कि फिर अजमेर से आ गए, अजमेर निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने के लिए शुभकामनाएं। राहुल मेघवंशी प्रतापगढ़ से अभी चिल्ला रहे थे प्रतापगढ़ कमारा, ये प्रतापगढ़ वापस आ गया, प्रतापगढ़ निवासी है राहुल मेघवंशी, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें राकेश मीणा जी, नैनवा बूंदी के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। सर जी मैं तो आपकी फैन हो गई, thank you thank you dear, मैं भी आप सभी का फैन हूं, आप टेंशन ना लें। और कोई जो ज्यादा ही फैन हो जाए तो मेरे नंबर डिस्प्ले पे चल रहे हैं, आप अपना नाम भेजिए और आप इस संस्थान के बारे में क्या कहना चाह रहे हो अपना नाम लास्ट में लिखिए और संस्थान के बारे में दो शब्द आप जरूर लिखिए। आपके कमेंट्सों को पढ़ के मैं भी फैन हो जाऊं वो अलग बात है, अलग मैटर है। नेक्स्ट बात करें मोना साहू जो कि 106 नंबर बैच की स्टूडेंट थी और उनियारा टोंक के निवासी थी और इनको कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। अगला नाम है सपना मीणा जो कि करौली निवासी है और सपना की एज भी उन्नीस साल है और उन्नीस साल की उम्र में कृषि पर्यवेक्षक बन गई। हर अनिल कुमार जी बता रहे हर कोचिंग वाला बताता हमारी कोचिंग से 500 स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ, फिर सुपरवाइजर में 30,000 पदों पे भर्ती हुई। क्या बेटा मैं बता रहा हूं ना आपको, 500 तो स्टूडेंट ही नहीं होंगे, 500 स्टूडेंट ही नहीं होंगे कोचिंग वालों के पास। सिलेक्शन बताना ऐसा नहीं है। आप अगर किसी भी संस्थान से जितने भी सिलेक्शन हो रहे हैं, अगर asp संस्थान से 5 सिलेक्शन होंगे तो आप संस्थान की वेबसाइट पे डिस्प्ले करो ना, स्टूडेंट का नाम, पिता का नाम, मम्मी पापा का नाम, गांव, तहसील, जिला, उसके मोबाइल नंबर, कहां पोस्टिंग हो रही है, हर संस्थान को करना चाहिए। जितने सिलेक्शन हो रहे हैं उतने ही, चाहे आप 10 हो 20 हो, वो कोई मायने नहीं रखता, लेकिन नाम के लिए, नाम के लिए क्या कर लेते हैं तो वो एक स्टूडेंट को गुमराह करने की बात है। जितने स्टूडेंटों का सिलेक्शन हमने डाला, हम कल वेबसाइट पे डाल रहे हैं, आप वेबसाइट चेक कीजिए, हर स्टूडेंट के मोबाइल नंबर डाल रहे हैं, मोबाइल नंबर आप मोबाइल पे बात कीजिए ना, आप स्टूडेंट्स पूरी तरीके से संतुष्ट होकर जवाब देगा कि हाँ मैंने ऑफलाइन कोचिंग की है, मेरा आज सिलेक्शन हुआ और मुझे पता है, ये बताने की आवश्यकता नहीं, आप सब समझदार हो। नेक्स्ट बात करें जुगराज सिंह जी जो कि बाड़मेर निवासी है, शिव तहसील बाड़मेर के निवासी है। बात करें लीले लीलाधर सुमन जो कि तहसील झालरा पाटन झालावाड़ के निवासी है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। बात करें लोकेश गुजर जो कि फिर करौली से आ रहे हैं और करौली के स्टूडेंटों को काफी दबदबा रहा asp संस्थान से। जितेंद्र कुमार सारण जो कि जोबनेर निवासी है और जोबनेर जयपुर की पोस्टिंग भी वहीं पे हुई है। श्यामलाल मेघवाल जो कि बीकानेर के निवासी है, ध्यान रखना बीकानेर जिला सबसे ज्यादा बार, बीकानेर जिला बात करें रमेश कुमार, वो भी वापस बीकानेर से आ गए, कोलायत बीकानेर से। नेक्स्ट बात करें राजाराम चौधरी जो कि चाकसू जयपुर के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। बिल्कुल प्रमोद नागर जी, आपकी बात से मैं सहमत हूं। मैं किसी भी संस्थान के बारे में कुछ भी वर्ड नहीं बोल सकता, मैं सिर्फ मेरे संस्थान के बारे में बोल सकता हूं, आपके संस्थान के बारे में बोल सकता हूं। हमारे संस्थान ने जो ऐतिहासिक परिणाम दिया उन सभी का धन्यवाद के पात्र आप सभी स्टूडेंट हो, क्योंकि आप सभी ने प्यार और सहयोग। सर asp से ढाई नंबर से रह गया, बहुत दुख हो रहा, क्या करूं, आपकी कोचिंग से पढ़ाओ, बहुत अच्छा पढ़ाते हो। केदार धौलपुर से बोल रहा बेटा केदार टेंशन ना ले, भगवान और भर्ती अभी डिस्प्ले करूंगा। केदार शांत रहे, मेरे लाल, मेरे काले, मेरे पीले, मेरे दोले, मेरे नीले, अभी टेंशन ना ले, बस पांच दस मिनट की बात है, फिर मैं तेरे सपनों को साकार करने का प्रयास करूंगा। सुरेंद्र सिंह जी, सुरेंद्र सिंह जी राजसमंद के रहने वाले हैं और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। मनोज कुमार मीणा जो कि 2016 से मेरी कॉलेज से पास आउट था, सवाई माधोपुर से बीएससी की, और इतना दुखी था, इतना दुखी था कि इससे ज्यादा दुखी कोई नहीं था, या तो मेरा मदन बादू या फिर मनोज कुमार मीणा था। लेकिन मनोज कुमार मीणा की पुकार भगवान ने सुन ली और आज मनोज कमालपुरा के नाम से प्रसिद्ध है। स्टूडेंट भी रहा हुआ है, मेरा दोस्त भी है और रासा संगठन का सदस्य भी है। और इस संस्थान को जितना इसने सपोर्ट किया, जितना कोऑपरेट किया मनोज ने, उतना शायद ही किसी स्टूडेंट ने किया होगा। तो मनोज जी को, मनोज कमालपुरा को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत ढेरों शुभकामनाएं कि इन्होंने अपने मम्मी पापा का नाम रोशन किया। नेक्स्ट बात करें विनोद कुमार मीणा, वो कि बूंदी के निवासी है और हिंडोल इनका तहसील है। अक्की लवर जी, बिल्कुल अक्की लवर जी, आप सभी को जो आप लिख रहे हो आप सभी को। सर मैं भी 106 नंबर बेस से हूं सर, विनोद कुमार मीणा। अरे विनोद तेरा भी आएगा, तेरा भी आएगा, टेंशन मत ले। अजय मीणा झालावाड़ के निवासी है, कानपुर, खानपुर झालावाड़ के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें श्याम सिंह जी जो कि जालोर निवासी है, अरहोर तहसील इनकी, और कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। सुनील कुमार जी धौलपुर के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। बात करें पवन कुमार जो कि श्री गंगानगर के निवासी है और इनको डबल शुभकामनाएं, क्योंकि राजस्थान की इस बॉर्डर पे, राजस्थान की बॉर्डर पर किसानों की सेवा करने का जिम्मा इन्होंने संभाला है। बात करें बाबूलाल नगर जो कि भीलवाड़ा निवासी है और इनको कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। और बूंदी से वापस आ गए बलवीर सिंह जी हाडा जो कि बहुत ही पुराने स्टूडेंट रह चुके हैं asp के, और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। राजू राम जी जोधपुर के निवासी है, जोधपुर मारवाड़ के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। और एक्स आर्मी थे ये, देश सेवा की और अब किसान सेवा करेंगे। नेक्स्ट बात करें मेनका शर्मा जी जो कि नागौर, नावा नागौर के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। आगे बात करें चुन्नीलाल मीणा जो कि फुलेरा जयपुर के निवासी थे और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर शुभकामनाएं। हनेश गुजर नेक्स्ट बात करें अविनाश कुमार जो कि विराटनगर जयपुर से है, विराटनगर जयपुर से है, अट्ठावन सीटों का नुकसान हुआ टीएसपी से, अट्ठावन सीटों का। बेटा वो पुरानी भर्ती में ऐड हो गई थी इसलिए नुकसान नहीं कहा जा सकता, तुम्हारे भाई दूसरे लग चुके थे बिल्कुल। नेक्स्ट बात करें मनीषा राठौड़ जो कि किराड़ा डेगाना नागौर की निवासी है और इन्होंने बहुत अच्छा परिणाम वो किया है और asp संस्थान में इन्होंने कुछ कुछ दिनों काम भी किया था, पढ़ाई भी की इन्होंने और पढ़ाई के साथ साथ अपना खुद का स्वयं का खर्चा चलाकर इन्होंने ऐसा रिकॉर्ड स्थापित किया। बहुत मुझे बहुत खुशी हुई इनका सिलेक्शन होने पर, इनके माँ बाप के सपनों को पूरा करने के लिए। और ऐसे होनहार स्टूडेंटों का सिलेक्शन होना बड़े गर्व की बात है कि इन्होंने अपना खर्चा चलाने के लिए काम भी किया और पढ़ाई को भी महत्व दिया और आज कृषि पर्यवेक्षक बन गई, आज इनके सपने साकार हो गए, तो इनको भी बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। हरकू हरकू जी है और ये रहने वाले हैं बाड़मेर के और 19 साल की उम्र में कृषि पर्यवेक्षक बनना अपने माँ बापों के लिए कितने गर्व की बात है। अपने समाज गांव में ऐसा डंका बजाया इन्होंने हरकू जी ने कि तुरंत इनका कृषि पर्यवेक्षक पहली भर्ती थी। हाँ, जेट एग्जाम कब होगा बेटा? जेट एग्जाम 8 मई को नहीं होगा, तेरी छोटी न्यूज थी इसलिए मैंने बता दी, 8 मई को नहीं होगा। जेट का एग्जाम होने की संभावना है या तो 18 जून या फिर 24 जून, सॉरी 18 24 जून, 18 24 वाला जो संडे आ रहा है उसको होने की पूरी पूरी संभावना है। और लगभग 10-12 अप्रैल से आपके फॉर्म ऑनलाइन चालू होने की प्रक्रिया लगभग लगभग शुरू हो जाएगी। आप निश्चिंत रहे, 8-10 दिन और वेट करें। बात करें साहिल खान जो कि चित्तौड़गढ़ के निवासी है और चित्तौड़गढ़ निवासी साहिल खान जी को कृषि पर्यवेक्षक बनने के हार्दिक शुभकामनाएं। चिन्मनर बरोर बहुत अच्छा नाम है, नाम तो कम लेकिन उन्होंने ऐसा काम किया जो बड़े गर्व की बात है। बात करें पूजा, मिस पूजा, और ये हनुमानगढ़ की निवासी है और लक्ष्मण सिंह इनके फादर्स का नाम है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें गरिमा चौधरी जो कि देवगुड़ा अजमेर निवासी है, सॉरी आमेर जयपुर की निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक बहुत बहुत शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें पूजा, और ये भी हनुमानगढ़ निवासी है और इन्होंने ऑनलाइन कोर्स लिया था और ऑनलाइन ऑनलाइन की बदौलत इन्होंने आज मुकाम हासिल किया जो कि बड़े गर्व की बात है। नेक्स्ट बात करें पवन चुंडावत जो कि फुलेरा जयपुर के निवासी है और इन्होंने भी ऑनलाइन कोर्स लिया था और आज कृषि पर्यवेक्षक के मुकाम पे पहुंच चुके हैं। नेक्स्ट बात करें नाथूलाल गुजर जो कि निवाई टोंक के हैं और बहुत ही फेवरेट स्टूडेंट रह चुके हैं, बहुत ही फेवरेट स्टूडेंट है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने के हार्दिक शुभकामनाएं। प्रियंका गुजर जो कि टोंक निवासी है और बहुत ही होनहार स्टूडेंट रह चुकी है, स्टूडेंट टैलेंटेड स्टूडेंट थी और इनको कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं।
अनेश गुजर कह रहा बेटा आ रही ने प्रियंका गुजर का हुआ सिलेक्शन, छिहत्तर सौ इक्कीसवीं रैंक आई है। और काबरा इनका गांव का नाम है और तहसील और जिला इनका टोंक है। नेक्स्ट बात करें मनराज गुजर, गुजरों का तो इतना डंका बजा हनेश तेरे को छोड़ के सबका हो गया जितने भी, क्योंकि गुजरों के इतने स्टूडेंट लगे हैं asp संस्थान से, गुजरों और मीणों के, कि इतने स्टूडेंट किसी भी जाति बिरादरी से नहीं लगे। मतलब आप लिस्ट खोल के देखोगे asp की या पूरे कृषि विभाग की लिस्ट देखोगे तेईस सौ नवासी की, तो उसमें गुजर और मीणा ये समझ जाया करो कि ये asp का है। इतने स्टूडेंट थे इस साल, सबसे ज्यादा स्टूडेंट आए भी यहीं पे और सबसे ज्यादा स्टूडेंटों का सिलेक्शन भी asp की बदौलत हुआ। चाहे वो बात करें महावीर प्रसाद यादव जी जो कि asp में सेवाएं भी दे चुके हैं, फैकल्टी के रूप में एग्रोनॉमी पढ़ाया भी इन सर ने, और किशनगढ़ रैनवाल के निवासी है और आज कृषि पर्यवेक्षक बन चुके हैं और एमएससी पीएचडी इनकी क्वालिफिकेशन थी, तो कृषि पर्यवेक्षक बनना तो जरूरी था ही। नेक्स्ट बात करें वीरेंद्र प्रताप जो कि दौसा के निवासी, अभी चिल्ला रहे थे दौसा का नाम नहीं आया, अरे दौसा भी आ गया, दो अभी खूब फोटो हैं तो अभी तो सब जिलों का नाम आएगा और इनका सिलेक्शन हुआ, इनको भी बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। अशोक नागर केशोराय पाटन बूंदी से है, बूंदी का नाम तो आप सभी को पता ही है, दिल और दिमाग दोनों में आपके छाया हुआ है। बात करें कमलेश बैरवा सलेमपुर, ये आ गया फिर वापस दौसा, कमलेश बैरवा जी, और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। और आपके लिए मधु यादव जो कि आमेर जयपुर की निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। बेटा मैं आप सभी के कमेंट्सों का जवाब दूंगा थोड़ी सी देर, आप 400 लगभग पौने 500 स्टूडेंट है, एक बार लाइवों की संख्या 500 हो जाए, पूरी कृषि विभाग की पूरी हिस्ट्री आपको दिखा दूंगा, आप टेंशन ना लें। फटाफट 500 लाइव हो जाने चाहिए, 500 लाइव होते ही और 500 लाइक हो जाए, 500 लाइक होते ही मैं आपको इनको रोक देंगे अपन। जब तक आप देखते रहिए 500 लाइक हुए और अपनी कृषि पर्यवेक्षक भर्ती के बारे में बात करेंगे, क्योंकि आप मुझे पता है एक घंटा हो गया, बहुत परेशान हो गए। नेक्स्ट बात करें, मैं फटाफट ले लेता हूं, गुरु सेवक सिंह जी हनुमानगढ़ के निवासी है, तो लाइकों की संख्या दबाते रहिए 500, जिलों के नाम और फोटो आपके सामने दिखाई देती रहेगी। नेक्स्ट बात करें आशीष कुमार शर्मा जो कि लक्ष्मणगढ़ अलवर के निवासी है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें सचिन गुजर, सचिन गुजर जो जिलाई तहसील निवाई टोंक के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। फटाफट 500 लाइक कर दो, 500 लाइक होते हैं अपन बात करेंगे agriculture supervisor भर्ती 2022 के बारे में। आगे बात करें करण सिंह मीणा जो कि जो कि दौसा के निवासी है, दौसा जिले से अब कंटिन्यू तीन चार स्टूडेंट आ चुके हैं, तो हमारे लिए भी गर्व की बात है दौसा। बात करें प्रबुधन नागर जी जो कि बूंदी के निवासी है, नैनवा बूंदी के निवासी है, और आप लाइक नहीं कर पा रहे हो पांच सौ, तब तक चलता रहेगा ये कारवा। बात करें सतवीर चौधरी भरतपुर राजस्थान के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। ये जो अट्ठावन सीटों वाला टीएसपी बारह बता रहा है, तो प्लीज आप अपने कमेंट्सों को रोक दीजिए, क्योंकि अभी मैं आपके सामने रिजल्ट डिस्प्ले कर रहा हूं। पांच सौ आप लाइक कीजिए, उसके बाद में बात करेंगे कृषि पर्यवेक्षक भर्ती के बारे में। फटाफट आपके अब क्वेश्चन में पढ़ चुका हूं, उसका जवाब मैं आगे दूंगा, आप एक ही एक कमेंट्स को बार बार ना करें। नेक्स्ट बात करें मीनू मीणा जो कि जयपुर की निवासी है, किशनगढ़ रहनवाल इनके तहसील है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। बात करें महेश लागा जो कि नागौर नावा नागौर के निवासी है और इनको छोटी सी उम्र में कृषि पर्यवेक्षक बनने को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आगे बात करें कुलदीप मीणा जी जो कि अंता बारा के निवासी है और इनको कृषि पर्यवेक्षक बनने पर संस्था परिवार की ओर से, asp परिवार की तरफ से बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आप लाइकों की संख्या कम आ रही है, आप नहीं बढ़ा रहे, नहीं कर पा रहे हो, इसीलिए चलता रहेगा। अलग कोचिंग के नाम से दे रखा, जयपुर कोचिंग में, में नाम दिया। विकास सेवदा जी कह रहे अशोक जाट ने अलग अलग कोचिंग में नाम दे रखा। बिल्कुल हो सकता है डियर विकास जी, अशोक जी जो अभी एक फोटो दिखाई थी asp संस्थान से उन्होंने ऑनलाइन कोर्स खरीदा है, हो सकता है बहुत सी स्टूडेंटों से उन्होंने ऑनलाइन कोर्स खरीद लिया होगा या ऑफलाइन भी कोचिंग की होगी। हमारे ऑफलाइन का स्टूडेंट नहीं है, ऑनलाइन का स्टूडेंट है अशोक जी, तो आप निश्चिंत रहे। नेक्स्ट बात करें बालूराम मीणा जी जो कि टोंक के निवासी है, निवाई टोंक के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। आगे बात करें सुखदेव खोजा जो कि पाली निवासी है और पाली जिले का नाम नहीं आया था, अब पहला नाम, नाम आ रहा है पाली जिले का, इनको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। अजय नीनामा जी प्रतापगढ़ से बहुत बहुत आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। रसीला कुमारी मीणा जो कि भीलवाड़ा निवासी है, बिजोलिया निवासी है और इनको कृषि पर्यवेक्षक बनने के उपलक्ष्य में asp संस्थान द्वारा बहुत बहुत शुभकामनाएं। और ब्लास्टर चीरू कह रहा सर मैं जीरो पॉइंट तीन परसेंट से रह गया। डियर आएगा नंबर आएगा, तेरा भी आएगा। और अब बात करेंगे अपन कृषि पर्यवेक्षक की, तब तक देख लेते हैं चैनसुख शर्मा जी जो कि गंगानगर के निवासी है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने के उपलक्ष्य में हार्दिक शुभकामनाएं। हेतराम मीणा, श्री पप्पूलाल मीणा जो कि सवाई माधोपुर के निवासी है, इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। बात करें दीप, दीपक कुमार रेगर जो कि भीलवाड़ा निवासी है, तो भीलवाड़ा जिला सबसे ज्यादा बारा, भीलवाड़ा बूंदी हो, चाहे बात कर लो आप दौसा की, करौली की बात कर लो, जयपुर तो है ही, सबको ताबड़तोड़ तरीके से लाइक एड शेयर करें और बाटा दे पर फोड़ दो लाइक के बटन को, बिल्कुल बिल्कुल बाटा की देकर फोड़ दो।
डियर नई वैकेंसी के बारे में डियर कुछ लाइकों की संख्या कम आ रही है, अभी बात करेंगे अपन। नेक्स्ट बात कर ले अमर सिंह मीणा जो कि भीलवाड़ा के निवासी है। बात करें देवेंद्र कुमार बेरा जो कि नागौर निवासी है। और अब आपका जो सब्र था वो लगभग लगभग टूट चुका है, थोड़ा सा और मैं फास्ट ले लेता हूं। रोशनी चोपदार चरपोटा, रोशनी चरपोटा बांसवाड़ा जिले से, एक स्टूडेंट भी कर रहा था बांसवाड़ा से नहीं आई बेटा, बांसवाड़ा से आ गई है रोशनी चरपोटा जी। बात करें सुशीला खेराड़ी, ये भी बांसवाड़ा से है और इन दोनों को बांसवाड़ा मतलब टीएसपी जिले में सिलेक्शन लेने पर हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें महेंद्र सिंह जी जो कि जोधपुर के निवासी है और इनको भी कृषि पर्यवेक्षक बनने पर हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट बात करें कृषि पर्यवेक्षक, सर हमने अट्ठावन सीटों का नुकसान हुआ। डियर मैं तेरे क्वेश्चन का जवाब दूं सर, आपके दूसरे स्टूडेंट, डियर मेरे एक ही स्टूडेंट का ही नंबर आया। बिल्कुल बिल्कुल आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। बेटा कोटा खूब बार आ गया, हाँ यूपी वाले अप्लाई कर सकते हैं। चलो मैं आपके क्वेश्चनों का जवाब देता हूं थोड़ा सा। मैं डियर आप सभी को एक घंटा हो गया, मैं आपको डिस्प्ले कर रहा हूं एक कृषि पर्यवेक्षक की। पहले एक बार आपका सब्र का बांध जो है ना वो टूटने लग गया, थोड़ा सा आप वेट करिए। देखो दो मिनट के लिए आप, अब ये जूम नहीं हो रहा, आपको शायद दिखाई नहीं देगा। जूम किससे होगा अब ये मैं भी नहीं जानता इतना। ये जो आरटीआई दिखाई दी जा रही है आपको शायद वो दिख नहीं पा रही होगी, लेकिन थोड़ी सी प्रॉब्लम है कि ये जूम कैसे होगी, और अभी टेक्निकल स्टाफ भी नहीं है मेरे पास।
कोशिश करता हूं आपके लिए, हाँ हाँ कोशिश कामयाब हो सकते हैं अपन, कामयाब हो गए हो गए हो गए। आप तब तक इसको पढ़ते रहिए, कब की है आप इसको पढ़ते रहिए, तब तक मैं पानी पी लेता हूं, उसके बाद में आपके बीच में लाइव रूबरू रहूंगा। और ये सचिन गरासिया जी कह रहे हैं अट्ठावन सीटों का नुकसान होगा, प्लीज आप इस कमेंट्स को रोक दीजिए, बार बार एक कमेंट्स को मत पढ़िए। मैं जो जवाब दे रहा हूं आपको इसका क्वेश्चन का जवाब दिया जाएगा, लेकिन आप अपने कमेंट्स को रोकिए। आप शायद पढ़ लिया होगा आप सभी ने। नेट कम है गुरुजी, अरे नेट की जरूरत कहाँ है तो। चलिए आप सभी ने पढ़ लिया होगा। देखो डीडी वर्मा जी कह रहे हैं सर पोस्ट तेईस सौ थी, रैंक की पांच हजार तक दस हजार तक कैसी कैसी आ रही है? तो बेटा रैंक सीरियल वाइज थोड़ी स्टूडेंटों का नंबर आ, कोई भूतपूर्व सैनिक है उसके पांच नंबर ही आए, बीस नंबर ही आए हैं, तो वो तो लेंगे लास्ट में, चाहे रैंक उसकी कितनी आए, तो उनको बाहर नहीं किया जा सकता, तो रैंक के मायने नहीं रखती। अब मैं बात करूंगा कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2022 के बारे में, आएगी या नहीं आएगी, आपके सामने पूरी डिटेल में आपको सामने शेयर कर रहा हूं, तो आप शांति बनाए रखिए, शांति बनाए रखिए। मैं आपको पूरी डिटेल से आपको बता देता हूं। यह है राजस्थान सरकार, कृषि आयुक्तालय राजस्थान सरकार, और ये मैंने आरटीआई लगाई थी, कब की लगाई हुई है, 21 तारीख को, 21 फरवरी 2022 को लगाई थी। और मेरे क्वेश्चन थे क्या कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती आएगी, क्या कृषि पर्यवेक्षक में कितने पद है, और इस आरटीआई का जो जवाब मिला था वो मिला था 8 मार्च 2022 को, मतलब कह सकते हैं इसी महीने में 8 तारीख को ये आरटीआई आई थी। वैकेंसी कब आएगी गुरुजी? बेटा वही बता रहा हूं, आप निश्चिंत रहे, थोड़ा सा दिल को थाम के बैठिए, आप टेंशन ना ले। 8 मार्च को इसका जवाब आया आरटीआई का, मैं अपने सीने में दबाकर, ऑफिस के गले में दबाकर रख रखा था कि अपन जब रिजल्ट शो करेंगे उस दिन अपन बच्चों को लाइव बताएंगे ताकि उनको भी और अच्छी कुछ खबरें मिल सके। नेक्स्ट बात कर लूं, अब मैं बात कर रहा हूं, ये थी आरटीआई, और अब आप इसको पढ़ते रहिए।
देखिए मैं एक एक पेज पढ़ा देता हूं, ये तिरछा नहीं हो रहा, मैं वैसे व्हाट्सएप ग्रुप पे डाल दूंगा, आप टेंशन ना लें। देखिए ये कृषि विभाग की है आरटीआई, और आप इस फॉर्मूलों को समझते रहिए। देखो आरटीआई लगाई थी मैंने और इसमें जो साफ साफ लिखा हुआ है, सीताराम बाखर आवेदक द्वारा सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत चाही गई सूचना का विवरण निम्न प्रकार से है। पहली बात की बात करें सर, लेब असिस्टेंट का कोर्स में सकते हैं क्या? बेटा कल आपको लेब असिस्टेंट का कोर्स दो बजे हमारे यूट्यूब चैनल पे नहीं, हमारे संस्थान के जो ऐप है, mobile application ASP coaching Jaipur app के ऊपर आपको डिस्प्ले कर दिया जाएगा, लॉन्च कर दिया जाएगा कल दोपहर दो बजे। प्रयोगशाला सहायक की भी भर्ती आई हुई है और हर कृषि विद्यार्थी उसका इंतजार भी कर रहा है। उसमें जो सिलेबस रहेगा ध्यान रखना, बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स रहेगा और साथ में राजस्थान जीके रहेगी। उसमें एग्रीकल्चर का कोई रोल नहीं है, एग्रीकल्चर के आपके क्वेश्चन नहीं आएंगे। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और राजस्थान जीके। बात कर रहा था मैं वित्तीय वर्ष 2021-22 तक कितने पद अपने राजस्थान सरकार में कितने पद थे, पैंसठ सौ उनतालीस कृषि पर्यवेक्षक के मुख्यालय सर्जित थे तथा तीन सौ अड़सठ कृषि मुख्यालय निर्धारण करने की कार्रवाई वर्तमान में प्रक्रियाधीन है। ध्यान रखना इस मार्च के महीने में अभी तक ये जो मुख्यालय है तीन सौ अड़सठ मुख्यालय कृषि पर्यवेक्षक के और बन रहे हैं राजस्थान में। तो तीन सौ अड़सठ अगर कृषि पर्यवेक्षक के मुख्यालय अगर सर्जित कर दिए जाएंगे, बढ़ने की प्रक्रिया चल रही है और हो सकता है इस महीने मतलब अप्रैल के लास्ट तक कृषि पर्यवेक्षक के तीन सौ अड़सठ मुख्यालय और स्थापित कर दिए जाएंगे। मतलब तीन सौ अड़सठ पद तो अपने पास वो हो गए, इसको कोई नहीं रोक सकता। तीन सौ अड़सठ नए मुख्यालय बन रहे हैं तो तीन सौ अड़सठ कृषि पर्यवेक्षक के पद चाहिए और ये कार्रवाई वर्तमान में प्रक्रियाधीन है, मतलब चल रही है, प्रक्रियाधीन है। बात करें आगे, वर्तमान में तिरपन सौ इकतालीस कृषि पर्यवेक्षक काम कर रहे हैं कृषि विभाग में और इसके अलावा बात करें पच्चीस सौ छियासठ पद क्या है, रिक्त है। मैं पेन से लिख लेता हूं, मैं लिख लेता हूं कृषि पर्यवेक्षक के कितने पद रिक्त है, आज बता देता हूं आपको पूरी डिटेल। तीन सौ अड़सठ पद तो ये पेन भी नहीं चल रहा, आपकी किस्मत खराब है भाई।
चलेगा पेन चलेगा, दूसरा आ गया। देखो तीन सौ अड़सठ मुख्यालय तो बन रहे हैं जो कि बहुत जल्द बन जाएंगे। बात कर, बात कर रहे हैं वर्तमान में तिरपन सौ इकतालीस कृषि पर्यवेक्षक कार्यरत है और पच्चीस सौ छियासठ पद क्या है, रिक्त है। मतलब कृषि विभाग में पच्चीस सौ छियासठ पद रिक्त चल रहे हैं। वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस में छह सौ बत्तीस कृषि पर्यवेक्षक मुख्यालय निर्धारण कर लिए गए हैं और आपको बता दूं वो पद पुरानी भर्ती से ऐड हो गए हैं। तो ये छह सौ बत्तीस मुख्यालय निर्धारण कर लिए गए हैं, पहले ही बन चुके। तो लालाओ कोई ये मत सोचना कि अब ये भी पद खाली है, नहीं है, क्योंकि वर्तमान में कृषि विभाग में तेईस सौ नवासी पदों पर वित्त विभाग से कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती प्राप्त हुई थी और वो भर्ती प्रक्रिया क्या करनी, स्वीकृति प्राप्त हुई, जो आपके सामने रिजल्ट आ ही चुका है। तो ये पद तेईस सौ नवासी पद, पच्चीस सौ छियासठ पद रिक्त थे, अब इनकी हो गई है ज्वाइनिंग। तो पच्चीस सौ छियासठ में से तेईस सौ नवासी तो आप कम कर दो, तो अब विभाग में कितने पद खाली रहे, मैं कैलकुलेट करता हूं। तेईस सौ नवासी पद भर गए, विभाग में पूरे पद खाली थे पच्चीस सौ छियासठ, इनमें से तेईस सौ नवासी तो क्या हो गया, भर चुके हैं। तो लाला वो गलत नहीं है, बिल्कुल ऑथेंटिक बात है। सोलह में से अब आप माइनस करो इनको और कमेंट्स में बताओ कितने बचे, फटाफट कमेंट्स में करो क्योंकि मेरे को कैलकुलेशन हो ही नहीं रही, मेरे को तो कंफ्यूज हो रहा हूं। कितने पद बच गए आप ये बताओ, कितने पद अपने कृषि विभाग में खाली रहे। पच्चीस सौ छियासठ माइनस तेईस सौ नवासी मतलब एक सौ सतहत्तर पद, एक सौ सतहत्तर पद। आपको पूरी गणित बताता हूं, एक सौ सतहत्तर पद। बिल्कुल पुरुषोत्तम चौधरी का सबसे पहले आंसर आया, राजेंद्र, अब सबका आने लग गया, सबका आने लग गया। तो देखो पद बात कर रहे हैं रिक्त पदों की, मैंने आपको बिल्कुल ऑथेंटिक बात बता दी। अभी मैं बताऊंगा, आप निराश ना हो, अभी तो शुरुआत हुई है, आपको खुश करके भेजूंगा लास्ट में। पहले मेरी भी आदत है आपको तड़पा तड़पा के मारेंगे, लेकिन तड़पा तड़पा के मारेंगे। आप पहले आप कैलकुलेट करते रहो, समझाऊंगा पूरा गणित क्या है, और जब बताऊंगा बिल्कुल ऑथेंटिक बताऊंगा। मुझे इस चीजों का डर नहीं है कि बच्चे आएंगे कि नहीं आएंगे, कोचिंग चलेगी कि नहीं चलेगी। आपकी दया से, आपके प्यार और स्नेह की वजह से बहुत अच्छा चल रहा है, दाल रोटी मिल रही है बिल्कुल। चलो मैं इसको हटा रहा हूं, थोड़ा सा मैं एक बोर्ड खोल लेता हूं। बोर्ड कहां, बोर्ड खोल लेता हूं।
चल रहे हैं बस पांच सात मिनट, नहीं सात ही चले। देखो मैं बोर्ड खोल लिया और बोर्ड में आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन बता देता हूं। मैंने आपको बताया था तीन सौ अड़सठ, तीन सौ अड़सठ स्वीकृत मुख्यालय स्वीकृत, मतलब अब वर्तमान में पूरे राजस्थान में कितने पद खाली है उसके बारे में बात करेंगे। देखो तीन सौ अड़सठ आरटीआई में खुलासा हो चुका है, नए मुख्यालय बन रहे, तो एक तो तीन सौ अड़सठ ये खाली है, प्लस पच्चीस सौ छियासठ पद चल रहे थे रिक्त, उनमें से तेईस सौ नवासी क्या हो गए, भर गए, भर गए, तो यहां पर बचे एक सौ सतहत्तर। तो आज की कंडीशन में एक सौ सतहत्तर पद क्या है, रिक्त है। ये तो स्वीकृत हो गए, प्रक्रियाधीन है, ये है रिक्त पद। कृषि विभाग में ये चल रहे हैं रिक्त पद। अब बताओ कौन से पद खाली है, कृषि विभाग खुद कह दिया भाई कुछ नहीं है मामला, यही है। अब देखो कौन से पद है। अब अगले महीने में एक सौ चौहत्तर पदों पर, एक सौ चौहत्तर पदों पर डीपीसी आएगी। डीपीसी मतलब आप समझ पा रहे हो ना, एक सौ चौहत्तर पदों पर कृषि पर्यवेक्षक से सहायक कृषि अधिकारी में प्रमोशन किया जा रहा है। और वो आपको पता ही है क्योंकि सहायक कृषि अधिकारी की, सहायक कृषि अधिकारी डबल ए की जो पोस्ट होती है उसमें नियम है पचास परसेंट तो क्या पचास परसेंट पद तो आरपीएससी से भरने होते हैं और पचास परसेंट जो पद होते हैं वो प्रमोशन, प्रमोशन करना पड़ता है विभाग के कृषि पर्यवेक्षकों का। तो भाई जी एक सौ छिहत्तर पदों पर वर्तमान में सहायक कृषि अधिकारी की भर्ती जो कि दो हज़ार अठारह के अंदर आई थी, वो भर्ती माननीय राजस्थान उच्च न्यायालय के अधीन है और आरपीएससी में मात्र इंटरव्यू बचा हुआ, मात्र इंटरव्यू बचा हुआ है। तो हो सकता है अगले महीने मतलब अप्रैल महीने में उनका फैसला हो चुका है। तीनों भर्तियों के अंदर, तीनों भर्तियों में आपको पता भी कोर्ट का फैसला आ गया था और उसके परिणाम को रद्द कर दिया गया, क्योंकि अब एकेडमिक नंबर भी जुड़ेंगे तो वो पंद्रह या बीस दिन में सहायक कृषि अधिकारी का परिणाम आ जाएगा, इंटरव्यू होगा और वो एक सौ छिहत्तर पदों पे अब विभाग जल्द ही अगले महीने में डीपीसी लिस्ट निकाल रहा है। मतलब कृषि, अभी ये लोग कृषि पर्यवेक्षक है और अब इनको सहायक कृषि अधिकारी बना रहे, तो भाई ये पद भी खाली हो गए कृषि पर्यवेक्षक के, ये पद वर्तमान में रिक्त चल ही रहे हैं, तीन सौ अड़सठ मुख्यालय सर्जित हो ही रहे हैं। और अभी लास्ट की बात करो, एक सौ उनतालीस पद, एक सौ उनतालीस व्यक्ति है ना इकतीस अप्रैल तक, रिटायर्ड हो रहे हैं कृषि पर्यवेक्षक, जो दो हजार, जो जिनकी डेट ऑफ बर्थ उन्नीस सौ इकसठ बासठ थी, एक सौ उनतालीस। आप सोचो जो 97 वाली सॉरी नवासी वाली जो भर्ती के लोग थे वो सब रिटायर्ड हो रहे। तो ये पद क्या हो गए रहे, ये खाली है आज की कंडीशन में, मतलब आगामी 30 दिनों में ये पद क्या है, खाली है। और अब कल चल रही है अप्रैल, आप सभी को पता है इस साल और नए मुख्यालय सर्जित कर सकता है, पदों की स्वीकृति दे सकता है, क्योंकि नए सेशन का कार्य 1 अप्रैल से प्रारंभ होगा। नया सेशन चलेगा, तीस मार्च, इकतीस मार्च तक पूरा सेशन खत्म हो जाता है। और अब नया सेशन मतलब आगामी प्लानिंग तैयार की जाएगी अप्रैल महीने में आपकी भर्ती के लिए। विभाग को ज्ञापन भी दिया जाएगा, कृषि मंत्री से रिक्वेस्ट भी की जाएगी कि आप नए मुख्यालय और सर्जित कर दो, या कृषि पर्यवेक्षक के जो पैंसठ सौ बताए थे आपको पदों को सर्जित कर दीजिए, ताकि विद्यार्थियों के लिए और 200-400 पद और ऐड हो जाए तो भर्ती अतिशीघ्र आ जाए और जल्दी आएगी। लेकिन अगर आपकी सोच ये है कि कृषि पर्यवेक्षक की कोई 2000 पदों में भर्ती आएगी तो ये गलत अफवाह है, इस पे आप ध्यान नहीं दीजिए। तेईस सौ नवासी पदों की जो अभी लास्ट वाली भर्ती थी वो कृषि विभाग के इतिहास की सबसे बड़ी भर्ती थी। इतनी बड़ी भर्ती कभी भी नहीं आएगी मेरे हिसाब से। बात करें, देखो ये जो पद है ये आप इसको कैलकुलेट करो कितने पद हुए, हाँ, और इनके अलावा छह, छह पद और कृषि पर्यवेक्षक के अभी लास्ट के चार महीने में, लास्ट के चार महीने में छह कृषि पर्यवेक्षकों की मौत हो चुकी है, जो कृषि पर्यवेक्षक पद पे कार्यरत थे और भगवान उनके साथ गलत किया, कोई बीमार होके मर गया, कोई एक्सीडेंट की वजह से मर गया। और मेरा भी एक दोस्त था झालावाड़ का, और बहुत ही दर्दनाक मौत हुई उनकी। तो दो मैंने दोस्त खोए हैं, मतलब मेरे साथी खोए हैं जो कृषि पर्यवेक्षक थे झालावाड़ और भीलवाड़ा से। दोनों कृषि पर्यवेक्षकों की दिवंगत आत्मा को asp परिवार की ओर से शांति प्रदान मिले। खैर उनको टाइम हो गया, लगभग सवा महीने के लगभग टाइम हो गया। तो छह पद कितने हो गए, कोई आठ सौ अट्ठावन बता रहा, कोई आठ सौ चौसठ। बिल्कुल ये आठ सौ चौसठ पद ये समझिए आज की कंडीशन में आपके लिए कृषि पर्यवेक्षक के लिए खाली है। अब बात करें, अपन अप्रैल महीने में प्लानिंग करेंगे और कृषि विभाग पर थोड़ा बहुत दबाव बनाया जाएगा कि आप अतिशीघ्र भर्ती निकालिए, हजार बारह सौ पदों पर भर्ती निकालने के लिए प्रयास करेंगे। साथ में मैं आपको बता दूं, अभी हाल ही में सॉरी बीकानेर यूनिवर्सिटी ने भर्ती निकाली, कुछ यूनिवर्सिटी अभी जल्द जारी कर देगी। तो जोबनेर यूनिवर्सिटी की सबसे बड़ी भर्ती आएगी कृषि पर्यवेक्षक की, लगभग तिरसठ पदों के लगभग अनुमानित है।
मैं ऑथेंटिक डाटा नहीं बता रहा और आपको आगामी कुछ दिनों में ही मिल जाएगी वो भर्ती। सबसे बड़ी भर्ती होगी यूनिवर्सिटियों के अंदर, पांचों यूनिवर्सिटियों में सबसे बड़ी भर्ती जोबनेर यूनिवर्सिटी की होगी और साथ में टीए की भर्ती टेक्निकल असिस्टेंट जिसमें बीएससी एग्रीकल्चर योग्यता मांगी गई है, उसकी भी भर्ती जोबनेर यूनिवर्सिटी द्वारा जल्द जारी हो जाएगी। मेरी तीन चार बार टेलीफोनिक वार्ता भी हो चुकी है, टेलीफोन पर यही बताया जाता है कि बहुत जल्द हम जारी करने वाले हैं। राज्यपाल से फाइल अनुमोदित होने के लिए गई है क्योंकि यूनिवर्सिटियों का मामला राज्यपाल के अधीन होता है। तो जब भी जयपुर राज्यपाल राज्यपाल निवास से वो फाइल अनुमोदित हो जाएगी, वहां भेजी जाएगी जॉब में, तो विज्ञप्ति अतिशीघ्र जारी हो जाएगी और कुछ ही दिनों में आपको ये खुशखबरी आपको मिलने की पूरी पूरी संभावना है। तो आप निश्चिंत रहिए। रही बात, कोई विद्यार्थी कह रहा कि वो मतलब कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती 2022 में नहीं आएगी, तो ये एक अफवाह है। कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती आप सभी को पता है लगभग डेढ़ साल के लगभग 18 महीने का समय बचा है राजस्थान सरकार जो कांग्रेस सरकार है उसका कार्यकाल होने में, और हर भर्तियां मार्च से पहले भर्ती संभावना है 100% आएगी, क्योंकि अगले जो बजट आएगा मार्च में उसकी घोषणाएं लगभग लगभग धरातल पर उतर नहीं पाती है। माननीय मुख्यमंत्री महोदय बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हर विभाग में भर्तियां ला रहे हैं। तो मुझे पता है, अनुमान है अप्रैल महीने में जितने भी विभागों में जितने भी पद खाली है, कृषि मंत्री द्वारा और मुख्यमंत्री द्वारा सब विभागों में जितने पद खाली है उनकी सूचनाएं ली जाएगी और जल्दी आपको सितंबर अक्टूबर माह के लगभग अनुमानित आपको विज्ञप्ति जारी होने की संभावना लग रही है। लेकिन किसी स्टूडेंट, अगर कोई स्टूडेंट पूछे कि सर महीने बीस दिन में आ जाएगी, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मेरे मतानुसार 30 सितंबर तक कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती जारी नहीं होगी। फिर आपको बता दूं, आप ये ना सोचे कि मेरे कहने से ऑफलाइन कोचिंग कर ले, कोई ऑनलाइन कर ले, साहब आपने एक महीना बताया था। मैं आपसे वादा कर रहा हूं, मैं एक संस्था प्रधान भी हूं और मेरा मकसद आपकी भावनाओं को आहत करना नहीं है, क्योंकि मैं किसी को ये नहीं कह रहा कि आप asp coaching में पढ़ने आए, आप ऑनलाइन के लिए कोर्स खरीदे। मेरा मकसद ये है आपको सही सूचना देना, आप अपने निस्वार्थ भाव के साथ ये डिसीजन ले कि आपको करना क्या है। लेकिन मेरे मतानुसार भर्ती आएगी, अतिशीघ्र आएगी और अच्छे पदों पर प्रयास करेंगे हम, हम भी मिलकर और आप सब मिलकर कि थोड़ा बहुत पदों में इंक्रीज हो सके। मतलब आप आज आपके सामने आठ सौ चौसठ पद खाली है और पिछली भर्ती भी आपने देखी होगी आठ सौ बत्तीस पदों पे जारी हुई थी। धीरे धीरे सरकार पदों को बढ़ाती रही, तो ऐसा काम हो सकता है क्योंकि दो हज़ार अब जो नया सेशन चल रहा है एक अप्रैल से, मतलब कल से, तो उसमें भी तो पद इस साल के तो बढ़ाएंगे नहीं, स्वीकृति भी होगी, वित्तीय स्वीकृति भी मिलेगी, कितने पदों में मिलेगी उसकी संपूर्ण जानकारी नेक्स्ट आरटीआई में मैं आपको देने का प्रयास करूंगा। लेकिन ध्यान रखिए तीस सितंबर तक कृषि पर्यवेक्षक की भर्ती जारी नहीं होगी। आप अपने सह विवेक से 30 सितंबर बाद में कभी भी भर्ती जारी हो सकती है और शत प्रतिशत भर्ती जारी होगी। आप ये ना कहे कि आपने बोला है, ये सिर्फ एक अनुमानित आंकड़ा है। बाकी कोचिंगों का डिसीजन आप ऑनलाइन माध्यम से भी आप पढ़ सकते हैं, कोई ये प्रेशर नहीं है। कोई स्टूडेंट अगर ऑफलाइन करना चाहिए तो कल से हमारा सुबह आठ बजे से कृषि पर्यवेक्षक का नया बैच प्रारंभ किया जा रहा है। फाउंडेशन बैच है, पूरे एक साल तक का है, एग्जाम तक तैयारी आप कर सकते हैं। उसकी जो फीस निर्धारण की गई है वो तेरह हजार रुपए की गई है और एक तीस स्टूडेंटों का गारंटेड बैच चलेगा कृषि पर्यवेक्षक में, उस वो भी हम कल सुबह आठ बजे से प्रारंभ कर रहे हैं। तो किसी भी बैच में आप एडमिशन ले सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए मेरे नंबर आपको डिस्प्ले किए जा रहे हैं। कोई फीस वीस के लिए चीजें मैं आप किसी से कोई फोन पे बात नहीं कर पाऊंगा। आप संस्थान के ऑफिस में आइए और वहां पर आपको जो भी क्यूरीज है, जो भी इंक्वायरी लेनी है, आप आराम से ले सकते हैं। ऑनलाइन किसी स्टूडेंट को चाहिए तो हमारे संस्थान द्वारा, asp संस्थान द्वारा अभी नया लेटेस्ट, लेटेस्ट डाटा ऐप के ऊपर डाल रहे हैं। पूरी चीजें नया है। एग्रोनॉमी का भी रिकॉर्ड नहीं हो पाया, तो जो जो मेरे को समय मिलेगा मैं एग्रोनॉमी भी का भी रिकॉर्ड करने का जल्दी प्रयास कर रहा हूं। पशुपालन कंप्लीट हो गई, उसमें ज्योग्राफी, हिस्ट्री, हिंदी, इसके अलावा बात करें हॉर्टिकल्चर, लगभग लगभग नब्बे परसेंट कोर्स उसमें कंप्लीट नया लेटेस्ट डाल दिया गया। दस परसेंट जो बचा हुआ है उसको हम जल्द प्रयास कर रहे हैं आपको लेटेस्ट डाटा। और जेट का पेपर की बात करें तो जेट का पेपर जून के अंतिम सप्ताह में होगा। मेरे हिसाब से शायद चौबीस पच्चीस जून के लगभग बता रहे थे। वैसे मेरी सिर्फ फोन पे बात हुई है, कोई ऑथेंटिक न्यूज ये नहीं है, लेकिन अट्ठारह या पच्चीस के लगभग दोनों वीक में से कभी भी आपका जेट का एग्जाम हो सकता है। फॉर्म की बात करें तो लगभग दस बारह दिन बाद में आपके जेट के फॉर्म ऑनलाइन हो जाएंगे। अभी फीस का इश्यू चल रहा है। रा-, जो राजस्थान सरकार ने जोधपुर यूनिवर्सिटी को फीस के लिए आदेश किया था कि आप जेट की जो फीस है, फॉर्म फीस है, साढ़े बारह सौ रुपये रखी जाए। यूनिवर्सिटी ने लेटर भेजा है, अ, इसको कृषि कोर ग्रुप को, राजस्थान सरकार को, कि आप इसका जो फंडिंग है आप राजस्थान सरकार हमारे को फंड करे, पैसा इन्वेस्ट करे। लगभग ढाई तीन करोड़ का मामला था कि आप इतना पैसा हमें दे दीजिए, हम बच्चों की फीस साढ़े बारह सौ रुपये कर देंगे। तो अभी राजस्थान सरकार और कृषि सॉरी राजस्थान सरकार और यूनिवर्सिटी की मध्यस्थ कुछ वार्ताएं चल रही है, चर्चाएं चल रही है, वो इश्यू समाप्त होगा और तुरंत आपके दूसरे दिन से फॉर्म ऑनलाइन चालू हो जाएंगे। हाँ जी सर, हमारी अट्ठावन सीटों का नुकसान हुआ। दो हज़ार अठारह भर्ती में आई थी, उसे टीएसपी के कुछ लड़कों ने क्षेत्र के हिसाब से केस किया और वो जीत गए। कार्मिक विभाग ने आगामी भर्ती अट्ठानवे पद आने वाले भर्ती दो हज़ार में। देखो पिछले बारह जुलाई दो हज़ार बारह जुलाई दो हज़ार बीस को एक आदेश आया था राजस्थान जोधपुर हाई कोर्ट का, माननीय जोधपुर हाई कोर्ट का। टीएसपी के स्टूडेंटों ने वहां याचिका लगाई थी और उस केस के अंदर अट्ठावन पद इंक्रीज करने की बात चल रही थी। तो कृषि विभाग ने क्या किया, इस दो हज़ार इक्कीस वाली भर्ती से, दो हज़ार अठारह भर्ती का मुद्दा बता रहा हूं, दो हज़ार इक्कीस वाली भर्ती से अट्ठावन पद उस पुरानी भर्ती में ऐड करके उन स्टूडेंटों को ज्वाइनिंग दे दी। तो डियर, मैं ये तो नहीं कहूंगा ना किसी के ऊपर आरोप लगाऊंगा, आपके अट्ठावन पदों का नुकसान हुआ, मुझे भी इसका खेद है, लेकिन आपके अट्ठानवे पद आप ही की भर्ती में जोड़े गए थे, इसलिए मैं इसको नुकसान भी नहीं कह सकता। बाकी आप प्रयास करिए, कृषि विभाग में आप मिलिए, कृषि विभाग में आप बी एल कुमाऊं जी से मिलिए, कमिश्नर साहब से मिलिए, जो जॉइंट डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन उनसे मिलिए, तो वो अगर इस मामले को सुलझा सकते हैं तो आपको भी वो रियायत दे सकते हैं। तो आप प्रयास कीजिए, अगर मेरी कोई आवश्यकता हो तो आप जयपुर आइए, जब भी आप दो चार स्टूडेंट है जयपुर आइए, मैं आपके साथ चलने के लिए तैयार हूं। मैं पूरा प्रयास करूंगा आपकी जो वाजिब मांग है उसमें सहयोग प्रदान कर सकूं। नेक्स्ट बात करें सर आपके नंबर, बेटा मेरे नंबर ये डिस्प्ले चल रहे हैं ना, इसके ऊपर, इसके ऊपर चल रहे हैं। आप अच्छे कोई भी, आप इस संस्थान के बारे में कुछ भी लिख सकते हैं। आपको आज परिणाम जारी किया हमने, पूर्ण पूर्ण पारदर्शिता के साथ किया, और कुछ बच्चों का लगभग कुछ बच्चों का परिणाम रह गया तो हम उसके ऊपर आपको जो वेबसाइट है उसके ऊपर आपको डिस्प्ले कर देंगे, क्योंकि समय बहुत ज्यादा हो चुका है। सर डब्ल्यू की सीट बढ़ेगी क्या? डियर डब्ल्यू की जो सीटें हैं अभी जो तेईस पदों में भर्ती जारी की गई थी, तो अभी तक कोई संभावना नहीं है, मेरे हिसाब से संभावना नहीं है। बाकी कृषि विभाग जैसे कृषि परीक्षा में भर्ती पदों में बढ़ोतरी की वैसे बढ़ा भी सकता है, क्योंकि वित्तीय स्वीकृति होके फाइल पड़ी है, कृषि विभाग उसको भेज नहीं रहा आरपीएससी में। तीन बार मैंने अवगत भी करा दिया कृषि विभाग को कि साहब ये वित्तीय स्वीकृति जितने भी डब्ल्यू के पदों पे मिली हुई है, इस फाइल को आप आरपीएससी में भेज दो, उसके साथ इसका एग्जाम हो जाएगा, बच्चों का भला हो जाएगा। लेकिन ये सब राजनीतिक और प्रशासनिक कार्य है, इनमें सिर्फ अपन रिक्वेस्ट कर सकते हैं, अपन जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते। वेटिंग लिस्ट तिरपन स्टूडेंटों की वेटिंग नहीं है बेटा, अभी तिरपन स्टूडेंट जो तेईस सौ नवासी पदों की भर्ती थी उसमें तिरपन स्टूडेंटों का अभी चयन रोका गया। बहुत से भूतपूर्व सैनिक भी है, स्पोर्ट्समैन भी है, और भी बहुत से आठ दस केस याचिकाएं लगी हुई है, उनकी वजह से रोका गया। तो ये मामला फ्री होगा, उस जितने भी स्टूडेंटों को अभी ज्वाइनिंग दी है ये स्टूडेंट ज्वाइन करेंगे, तीस दिन का इनको समय दिया गया, तीस दिन बाद में जितने स्टूडेंट ज्वाइन नहीं करेंगे उनकी लिस्ट कृषि विभाग में आएगी, उसके बाद में वेटिंग जारी होगी। तो अभी वेटिंग में लगभग महीना भर का समय आपका और लगेगा। डब्ल्यू का कोर्स कंप्लीट कराओ। डियर स्टेटिक्स और इकोनॉमिक्स दो सब्जेक्ट का कोर्स अभी सहायक कृषि अधिकारी का अगर ऑनलाइन की बात करें तो उसमें कोर्स बाकी है, तो वो बुधवार से आपकी प्रारंभ कर दी जाएगी। नहीं आ रहा सर नंबर, अच्छा मेरे नंबर डिस्प्ले नहीं हो रहे तो आप मेरे नंबर लिख सकते हो nine four one three eight seven nine six nine eight. कृपया ये जो मेरे नंबर है आप दूसरे भी लिख सकते हो, nine eight two nine double five nine six nine eight.
तो आप ये गुड मॉर्निंग गुड नाइट ऐसी चीजें ना भेजिए, आप अपना जो भी कोई क्वेश्चन लिखे आप उसके नीचे अपना नाम अवश्य लिखे, नाम अवश्य लिखे। जिनका जिन्हों नाम नहीं लिखोगे आप तो मैं किसी क्वेश्चन का आपको जवाब नहीं दे पाऊंगा। और प्लीज आप गुड मॉर्निंग गुड नाइट ऐसी चीजें आप ना लिखें। आपकी कोई भी क्यूरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप जरूर लिखिए और लास्ट में क्वेश्चन के लास्ट में अपना नाम अवश्य लिखिए। संस्थान आपको कैसा लगा, संस्थान की फैकल्टी कैसे लगी, आप ऑनलाइन के स्टूडेंट रह चुके हो तो आप संस्थान के बारे में बताइए, हमें मनोबल प्रदान करें, हमें उत्साहवर्धन करें। अगर आपको अच्छा लगा इस संस्थान के साथ जुड़ के तो आप जरूर अपनी जो भी सोच है आप जरूर बताइए। Thanks for watching video. अगर और भी आपका एक खरा दिनेश भी जीरो पॉइंट छह से रह गया बेटा, आपका वेटिंग में आ जाएगा, आप निश्चिंत रहिए। लैब असिस्टेंट का क्या एग्रीकल्चर वाले, हाँ बिल्कुल इस साल से लैब असिस्टेंट में एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट अलाउ है। और कल हम दो बजे लैब असिस्टेंट का कोर्स भी हमारे जो ऐप है उस पर लॉन्च कर रहे हैं। और कोर्स की जो प्राइस रखी गई है वो बारह सौ रुपये रखी गई है। तो देखो कोर्स की प्राइस हम ज्यादा इसलिए नहीं रख रहे क्योंकि ओवरऑल स्टूडेंट सब ग्रामीण परिवेश से है, तो आप निश्चिंत रहिए। और अब कुछ स्टूडेंट गए सर बारह सौ भी ज्यादा है, तो बेटा बारह सौ फिजिक्स इसमें केमिस्ट्री बायोलॉजी इसमें सब्जेक्ट इतने हैं कि हमें खुद को कॉस्टली पड़ता है और इतने कोर्स बिक नहीं पाते जितने कृषि पर्यवेक्षक के या जेट के बिकते हैं, इसलिए उनकी कोर्सों की रेट कम और इनकी ज्यादा रखी जाती है क्योंकि ये कोर्स महंगे रिकॉर्ड होते हैं। हर टीचर लगभग आठ सौ से हजार रुपये पर आवर पर एक क्लास के वो रिकॉर्डिंग के पैसा लेते हैं, प्लस यहाँ का इन्वेस्टमेंट इतना है क्योंकि डिजिटल स्टूडियो चलाना हर किसी की बस की बात नहीं है, इसका मैनेजमेंट का खर्चा हमें खुद को पता है। सर आप डब्ल्यू की पोस्ट बढ़ाने का प्रयास कीजिए। डियर मैं लेटर तीन बार लिख चुका हूं, मैं हो सकता है आपको लाइव में दिखा दूंगा, और फिर भी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं आपके लिए कुछ कर सकता हूं तो आप जयपुर asp संस्थान में आ जाइए, चार पांच लड़के आ जाइए, मैं कृषि विभाग में आपके साथ चलूंगा, कमिश्नर साहब से मैं आपको मिला दूंगा, एडमिनिस्ट्रेशन जो असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेशन साहब है उनसे मैं मिला दूंगा, ज्वाइंट डायरेक्टर से, एडिशनल डायरेक्टर से, सबसे मिला दूंगा। कृषि विभाग के हाथ में, देखो अपने हाथ में नहीं, अपन रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तीन बार मैं रिक्वेस्ट कर चुका, आप भी कभी जब भी आपको समय मिले आप रिक्वेस्ट करें, मेरे साथ आप चले, बिल्कुल मैं आपकी बात वाजिब बात है। टीम एक्स आर्मी धनगर जी आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। मस्ती राम जी कह रहे सर मैं जीरो पॉइंट इक्यासी से रह गया। डियर मस्त रहे आराम से, मस्ती राम नाम ही ऐसा मस्त राम, तो आप मस्त रहिए, वेटिंग में आपका सिलेक्शन होने की पूरी पूरी संभावना। ऑफलाइन कोर्स, बिल्कुल ऑफलाइन कोर्स तो कल से चालू हो रहा है, कृषि पर्यवेक्षक गारंटेड बैच और नॉन गारंटेड बैच दोनों साल भर के फाउंडेशन कोर्स है, एग्जाम तक तैयारी कर सकते हैं। और मैं आप सभी से वादा कर रहा हूं, अगर एक साल अगर आपने asp संस्थान को दे दिया तो दुनिया की कोई ताकत नहीं जो आपको कृषि पर्यवेक्षक बनने से रोक सकती है। पदों की चिंता ना करिए, पद कितने हैं, आपको एक पोस्ट से मतलब है। और आपकी तैयारी को चार चांद लगाने के लिए मैं आपके बीच में खड़ा हूं, रोज ऑफलाइन क्लास ले रहा हूं और आप स्टूडेंट अभी तीन दिन पूर्व बैच चला, पूरा भर गया। कृषि पर्यवेक्षक के लिए पूरे राजस्थान में एक ही नाम, सिर्फ asp. आप पुराना रिकॉर्ड देखिए, दो सौ उनहत्तर कृषि पर्यवेक्षक, इस बार देखिए तीन सौ उनतीस सिलेक्शन, और आगामी भर्ती में पचास परसेंट सिलेक्शन asp से होंगे। ये मुझे ही नहीं, आप सभी को ही नहीं, मुझे पूरा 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 भरोसा है कि asp संस्थान का जो परिणाम कृषि पर्यवेक्षक और जेठ, पिछले दो साल में जेट में ऐसे कीर्तिमान स्थापित किए, जेट आईसीआर में कीर्तिमान स्थापित किए, और इस साल जो जो कीर्तिमान स्थापित किया जाएगा asp द्वारा खासकर जेट के लिए, वो शायद ही कोई राजस्थान का कोई ऐसा इंस्टीट्यूट नहीं होगा जो इतना अच्छा रिजल्ट आपको दे पाए। खैर, आपको लग रहा कि मैं बड़ाई कर रहा हूं तो आप कभी ऑफलाइन कोचिंग का आप विजिट करें, स्टूडेंटों से बात करें, मेरे से बात नहीं करें, स्टूडेंटों से बात करें, उसके बाद में आपका फीडबैक दे। चलो, और अगर आपके कोई क्वेश्चन हो, बिल्कुल मैं कोशिश करूंगा। और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप बिल्कुल लिख सकते हैं। और समय बहुत ज्यादा हो गया, जेट का हो या आप किसी का भी ऑनलाइन कोर्स खरीदो, आठ सौ अट्ठासी रुपये आप आराम से खरीद सकते हो, अपने सपनों को साकार कर सकते हो। और हमने तो सुविधा भी दे रखी है, अगर आप ऑफलाइन, जब भी ऑफलाइन कोचिंग करने आओ पूरी लाइफ में कभी भी, तो ऑनलाइन का पेमेंट हम आपके कम कर किया जा रहा है, तो आप इतना मत सोचा करो। अगर आपको सपने साकार, आप, अगर आप asp का ले रहे हो, दूसरी कोचिंग वालों का भी लो आप, क्योंकि आपको तो नौकरी से आपके सपनों साकार करने से मतलब है। आप ये मतलब पूरे राजस्थान के अंदर सब कोचिंग सही है, एक से बढ़कर एक कोचिंग है। आप ये मत सोचो कि asp सबसे बढ़िया, सबसे बढ़िया कोई नहीं है। पूरी कोचिंग संस्थान, जितने भी कोचिंग संस्थान है, अपना भरपूर प्रयास करते हैं स्टूडेंटों के लिए कि वो सब स्टूडेंट पास हो। सबके सब पास नहीं हो पाते, किसी कोचिंग से ज्यादा क्वेश्चन मिल जाते हैं, एक दो क्वेश्चन ज्यादा मिल जाते हैं, बाकी कोचिंग ये सब सही है, सब में अच्छी फैकल्टी है, किसी भी कोचिंग में कोई बुराई नहीं है। बाकी आपको स्टूडेंट को खुद को निन्यानवे परसेंट योगदान होता है सिलेक्शन लेने के लिए, निन्यानवे परसेंट योगदान सिलेक्शन लेने के लिए स्टूडेंट का होता है, मात्र एक परसेंट जरिया होता है, हम सिर्फ दिशा दिखा सकते हैं, चलना आपको ही पड़ेगा। तो कोचिंग वाले आप सोचते हो यार उसका ऑनलाइन सही है, इसका ऑफलाइन सही है, वो सही है, देखो कोचिंग सब सही है। चलो दोस्तों, जेट का एग्जाम बेटा जून लास्ट वीक में होगा। आज के लिए लेता हूं मैं आपसे विदा, फिर रूबरू होऊंगा जब भी कोई नई अपडेट होगी एग्रीकल्चर की। और आप अगर जुड़ना चाहते हो asp के साथ तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए ASP coaching Jaipur app. Thanks for watching video. आज के लिए बस इतना ही। Best of luck, love you.